के लिए लाए हैं नाइन्थ एनिवर्सरी सेल, जहां आपको मिलेगा up to 90% off,
90% off,
90% off,
up to 90% off plus 33% extra validity.
तो अगर आप SSC,
UGC NET, AAI ATC,
KVS,
AJE, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं
तो अभी आपके पास मौका है एनरोल करने का विद टेस्टबुक सुपर कोचिंग और सफलता की सीढ़ी चढ़ने का।
Hello everyone. Hello everyone. Good morning everybody. Am I audible to each and everyone? Am I audible to each and everyone? Is audibility absolutely fine? We are live now. This is Mohit here and welcome to the testbook. Guys, सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, एक बार कंफर्मेशन देंगे। सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, एक बार कंफर्मेशन दो यार। Is audibility absolutely fine to each and everyone? Guys, India के बेस्ट AE JE electrical session में आप सभी बच्चों का फिर से स्वागत है। इसको बेस्ट आप लोगों ने बनाया है, आपके प्यार ने बनाया है। पिछले पौने दो साल के अंदर अंदर गाइस जितने भी हमारे एग्जाम हुए हैं, चाहे एग्जाम डी ट्रिपल एस बी हो या D F C C I L हो, R V U N L हो या R S M double S B, S S C J E हो या N H P C guys, Steel Authority of India Limited, O C T Bokaro हो या आपका मध्य प्रदेश सब इंजीनियर, महाट्रांसको हो या यूपी मेट्रो, आपको गाइस मेरे इन्हीं सेशनों से एग्जैक्ट मोर देन 80% क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम के अंदर मिले हैं। और गाइस इस बार भी मैं जिन एग्जाम्स को टारगेट कर रहा हूं वो है आपका डीआरडीओ का पेपर, वो है आप लोगों का महा महाजन को AEJE, वो है आप लोगों का केंद्र विद्यालय संगठन TGT WE, KVS TGT WE का पेपर, या फिर गाइस वो हमारा पेपर है आप सभी को पता है एपीडीसीएल या Power Grid Corporation of India Limited, PGCIL diploma trainee and West Bengal PSC. इन सभी एग्जाम को गाइस मैं टारगेट करके चल रहा हूं। और गाइस आपको मैं बताना चाहता हूं कि हमारे एग्जाम्स के अंदर, सॉरी, हम मेरी जो क्लासेस रहती हैं वो आपको सबको पता है, मंडे से लेके फ्राइडे शाम को चार बजे से लेके छह बजे तक मेरी क्लासेस रहती हैं। दिवाली हो या दशहरा, क्रिसमस हो या ईद, न्यू ईयर हो या होली, आपको हर दिन मेरी सेशंस देखने को मिले हैं। ये सेशंस कभी बंद नहीं हुए, ना कभी बंद होंगे। गाइस डेली हम लोग चार बजे से लेके छह बजे तक मिलते हैं, मंडे से लेके फ्राइडे, और बेटा सैटरडे एंड संडे को हम लोग मिलते हैं मैराथन सेशन के लिए, जिसके टाइम थोड़े ऊपर नीचे होते रहते हैं। कल भी हम लोगों ने एक मैराथन किया था और आज भी हम लोग का एक मैराथन है। आज हमारा मैराथन जो है वो थीम बेस्ड मैराथन है। थीम बेस्ड मैराथन यानी कि आज हम कुछ ऐसा करने वाले हैं मैराथन के अंदर कि पूरे कंट्रोल सिस्टम को रिवाइज करवा करने वाले हैं। कंट्रोल सिस्टम के हर एक टॉपिक के थ्रू गो थ्रू करेंगे और मैं वादा करता हूं इस मैराथन के बाद आपको कंट्रोल सिस्टम में एक अलग लेवल की परफेक्शनिस्ट या एक अलग लेवल का परफेक्शन देखने को मिलेगा। जेई एग्जाम्स की मैं बात करूं या ए एग्जाम्स की मैं बात करूं तो कंट्रोल सिस्टम का लेवल बहुत ज्यादा हाई नहीं होता, बहुत लो लेवल का कंट्रोल सिस्टम होता है। बट इंपॉर्टेंट ये होता है बच्चे से तभी बनता है जब बच्चा उस सब्जेक्ट्स के थ्रू थोड़ा बहुत तो गो थ्रू होके जाना ही चाहिए। No doubt guys, control system का वेटेज अपने आप में हर एक एग्जाम में थोड़ा सा कम होता है, लेकिन बच्चों की पसंद बनी है sir machine power system, power electronics लेके सारे सब्जेक्ट्स तो हम लोग पढ़ते रहते हैं सर, लेकिन कंट्रोल का चस्का हमको थोड़ा सा दे दीजिए। तो आज एक साल बाद फाइनली कंट्रोल का चस्का आपको एक बार और देने जा रहा हूं। एक साल पहले मैंने यहाँ पे मैराथन सेशन लिया था, अगर आप लोगों को याद हो तो, ठीक है। और अब एक साल बाद वापस से इस कंट्रोल का चस्का आप लोगों को देने जा रहा हूँ एक बेहतरीन अंदाज में। तो पिछले बार का अंदाज अलग था, इस बार का अंदाज अलग है, अंदाज अंदाज अपना अपना चेंज होता रहता है, ठीक है। चलिए, अपार्ट फ्रॉम that guys, जितने भी बच्चे मेरे अभी राइट now क्लास देख रहे होंगे, ठीक है, उन लोगों को सबसे पहले उन लोगों से दो मिनट बातें भी कर ली जाए। चलिए, तो हमारे 20 स्टूडेंट्स आर राइट now. और गाइस सेशन को लाइक कर देना यार सभी बच्चे एक बार, लाइक कर देना यार सभी बच्चे एक बार सेशन को। Good morning Swati, good morning Sonali, good morning Nirmal. Copy pen लेकर के बैठ जाना थोड़ा सा, अगर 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 दिल में इच्छा हो तो कॉपी पेन लेके बैठ जाना जरा थोड़ा सा। चलो कॉपी पेन लेके बैठ जाना थोड़ा सा जरा। चलिए बहुत बढ़िया। तो गाइस अगर आप लोग मेरी क्लास देख रहे हैं और अगर आप लोग चाहते हैं दिल से आपके AE JE एग्जाम्स आने वाले जो हैं वो बेहतरीन फुल्ली फ्लेश्ड वे में अच्छी तरीके से उनकी पढ़ाई हो, तो आपके पास बेटा इंडिया का best AE JE electrical session का सेशन तो होना ही चाहिए। मेरे ये सेशन तो होने ही चाहिए, बट इंडिया का बेस्ट AE JE electrical का कोर्स भी आपके पास होने चाहिए। एक ऐसा कोर्स गाइस जिसकी वाकई में आप लोगों को बहुत ज्यादा जरूरत है, जो आपकी जड़ों को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा। ये मैं आपको वादा करता हूं इस कोर्स को एनरोल करने के पहले। गाइस अगर आप ये मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो इस वीडियो के नीचे एक बार आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आइएगा। जब आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आएंगे तो यहाँ पर लिखा है AE JE civil, AE JE electrical, तो आप AE JE electrical पे क्लिक कर लीजिएगा। जब आप AE JE electrical पे क्लिक करते हैं तो मैं आपको बताता हूँ टेस्टबुक सुपर कोचिंग का ये पर्टिकुलर सब्सक्रिप्शन जो है वो क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए और क्या इसकी एक्चुअल ऑथेंटिसिटी और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। तो गाइस जब जब से मैं जब से मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूं, यानी कि जब से मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को पढ़ाना चालू किया है, या उस दौर की बात कर लूं जब मैं पढ़ाई करता था, चार से पांच पॉइंट ऐसे थे जो जिंदगी में एक बच्चे को हमेशा से दिक्कत की है, ठीक है। पहला पॉइंट ये होता था कि टीचर्स हमारे जो होते हैं वो ऑलमोस्ट क्या क्लासेस के अंदर होते हैं। फिर बेटा टीचर जब क्लासेस में होते हैं तो आपको भी पता है एक टीचर जब तक क्लास में है तो शायद वो अपनी पर्सनल चीजों को नहीं देख पाएगा। हर एक इंसान की अपनी पर्सनल चीजें होती हैं। जब वो क्लास से बाहर निकलते हैं तो वो अपनी पर्सनल चीजों में भी इन्वॉल्व होते हैं। जैसे आपकी भी अपनी पर्सनल लाइफ होती है, ऐसे दुनिया में हर इंसान की पर्सनल लाइफ भी होती है, ठीक है। तो वो उसमें उसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो होता क्या है ऐसी सिचुएशन में, एक बच्चा जो होता है जब वो ये सोचता है कि टीचर अभी क्लास में है तो फिर वो सोचता है टीचर से डाउट कब पूछेंगे, तो टीचर से डाउट पूछने का उसको समय बिल्कुल नहीं मिलता। और जब उसको डाउट पूछने का समय नहीं मिलता तो वहां एक उसके साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत आना स्टार्ट हो जाती है। दूसरा पॉइंट गाइस, टीचर्स मोस्टली जब पढ़ाते हैं तो पढ़ाना तो पढ़ा तो पढ़ा तो देते हैं, लेकिन बच्चे को बोलते हैं कि बच्चे आप लोग प्रैक्टिस करो। क्यों? क्योंकि टीचर के पास शायद इतना समय नहीं होता कि वो क्वेश्चन बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करवा पाए, और क्वेश्चन जब बहुत ज्यादा आप प्रैक्टिस करते हो तो वो आप लोगों के लिए बहुत बेहतर भी होता है, आप उस पर्टिकुलर टॉपिक को अच्छे से समझ भी पाते हो। ये एक दूसरी दिक्कत तो बच्चों को फेस करने को मिली है पिछले काफी सालों में। अब आती है एक तीसरी दिक्कत। तीसरी दिक्कत बच्चों को ये देखने को मिलती है कि सर हमने टेक्निकल का कोर्स पढ़ लिया सर, अब नॉन टेक्निकल की दिक्कत आ रही है तो नॉन टेक्निकल के लिए फिर कुछ अलग करना पड़ता है। फिर सर एग्जाम ये वाला आया तो अब इसके कोर्स को अलग से परचेस करना पड़ता है, वो वाला एग्जाम आया तो उसकी टेस्ट सीरीज को अलग से परचेस करना पड़ता है। ये सारी चीजों के चक्कर में बच्चों का जो एक अमाउंट होता है, जिस सब्सक्रिप्शन की मैं बात कर रहा हूँ, वो सब्सक्रिप्शन की जो कॉस्ट होने लगती है वो थोड़ी थोड़ी बढ़ने लगती है, बढ़ने भी लगती है और थोड़ी थोड़ी अनरिलायबल चीजें भी देखने को मिल जाती है। अपार्ट फ्रॉम that, इसके बाद ये तीन चीज बच्चों ने हमेशा से फेस करी है। शायद मैं आपको बता दूं, मैंने अपने टाइम से लेके आज तक इन सारी चीजों को देख, फेस करते हुए देखा है। अब आती है इसके बाद की बात, तो सर इन सारी चीजों को बेहतर कैसे बनाया जाए, तो मैं आपको बताता हूँ। गाइज आप सभी को पता है कि ये टेस्टबुक सुपर कोचिंग का सब्सक्रिप्शन है, यहाँ पे मेरा आपको एई का बैच भी मिलता है और यहाँ पे मेरा जेई का बैच भी मिलता है आपको। तो बेटा ये मेरा एई का बैच है और ये मेरा जेई का बैच है, तो ये मेरा जेई का बैच है, ये मेरा एई का बैच है। हो गया कंप्लीट, बात खत्म। यस सर, आप एई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये बैच को फॉलो करना है, जेई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये बैच को फॉलो करना है। दोनों में से किसी एक बैच को फॉलो करोगे करोगे। हाँ, कोई बच्चा जेई की तैयारी कर रहा है, अगर वो ये बैच को फॉलो भी कर लेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक सर, ये बात भी समझ में आ गई। अब सर मान लीजिए I am some some of my students who are from South India, they are already right now selected in KPTCL. At the at the time of KPTCL, guys, there are so many students told to me, sir, can you please taught in English? We are we cannot able to understand in Hindi. That was the reason, guys, behind that we have completed launch. We have completed launch a batch for completely taught in English. This is my batch, guys, which is completely taught in English, and this is one of the wonderful batch. Recently, we have started this batch with the subject of electrical machines. So those students who are my from South India, they can able to understand each and everything in this batch. Apart from that, guys, इसके बाद आपको सबको पता है आने वाले समय में रेलवेज आएगा ही आएगा। तो रेलवेज का बैच जब आएगा तो फिर क्या वापस खरीदेंगे? मान लो रेलवे दो महीने बाद ही आ गया या छह महीने बाद भी आ गया, तो फिर वापस से करेंगे क्या? नहीं। तो टेक्स्ट बुक ने आपको रेलवेज का बैच पहले ही दे दिया, आपको आगे चल के जीवन में, जिंदगी में किसी रेलवे के बैचेस को खरीदने की जरूरत नहीं है, आपके पास रेलवे का बैच पहले से इंक्लूडेड है। Apart from that guys, SSC JE की बात कर रहे हैं जो कि आ गया, तो सर क्या एसएससी के लिए अलग से बैच लेना पड़ेगा? नहीं, आपके लिए हमने भैया एसएससी के बैच पहले से इसमें इंक्लूड करके रख दिया, वो इवन मेरा ही बैच इंक्लूडेड है। ठीक है सर। सर नॉन टेक्निकल के लिए कुछ अलग से कोर्स खरीदना पड़ता है? नहीं, नॉन टेक्निकल का शो इसके अंदर ऑलरेडी चल रहा है मस्त तरीके से एकदम, तो नॉन टेक्निकल का बैच भी इसके अंदर पहले से इंक्लूडेड है। सर स्टेट का जीके, जैसे मैं राजस्थान से हूं, मैं यूपी से हूं, मैं मध्य प्रदेश से हूं, ठीक है, मैं हरियाणा से हूं, तो सर इन स्टेट के एग्जाम्स में स्टेट का जीके आता है, उसके लिए कुछ अलग करना पड़ेगा? नहीं, ऑलरेडी सारे स्टेट के जीके के बैचेस यहाँ पे इंक्लूडेड है। अब आती है बात इसके बाद की, सर और क्या तो और ये बेटा कि आपको इंडिया के और अलग अलग इंस्टीट्यूट जैसे कि Nimbus Learning, Engineers Academy, Engineers Platform and Modulation Institute जैसे सारे इंस्टीट्यूट के कंटेंट और बैचेस आपको इसी प्लेटफॉर्म पर इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर मिलते हैं। तो अब एक बच्चे के लिए अगर इतना कुछ हो जाए तो मुझे नहीं लगता कि बेटा एक बच्चे के लिए इससे, है ना, इससे ज्यादा अब उसको कोई नीड हो जाती है। लेकिन अगेन मेरी एक बात और इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको इतनी देर से बोल रहा था, और वो बात इंपॉर्टेंट ये है कि एक बच्चे को रोज टीचर चाहिए होते हैं। गाइस आपको सबको पता है मैं डेली आपको कम से कम कम से कम दिन भर में छह से सात बार शक्ल दिखाता हूँ, लेकिन इन क्लासेस में मेरा अपना एक जेनर होता है जिसके थ्रू मैं आपको पढ़ाता हूँ। लेकिन इंपॉर्टेंट ये आती है कि आपके जो डाउट्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो गाइस इन डाउट्स की क्लासेस के लिए आप ही को इस जहाज का कप्तान बनाना जरूरी होता है, यानी कि क्लास का कप्तान आप ही हैं। अब आप मेरी इन डाउट क्लासेस जो कि डेली बेसिस पर होती है लाइव, इन लाइव क्लासेस के साथ आप लोग मेरे को जो डाउट बोलोगे, जिस तरीके का डाउट बोलोगे, उन सारे डाउट्स को गाइस यहाँ पर क्लियर किया जाता है। सिमिलरली उसी पैटर्न के ऊपर आपके पीवाईक्यू सेशंस डिस्कशन किए जाते हैं। और अगर आपको जिंदगी में कोई दिक्कत आती है तो मैं आपके साथ हर संडे को अवेलेबल रहता हूं एक स्ट्रेटेजी सेशन में, ताकि आप लोगों के ताकि आप लोगों की चीजों को सुधारा जाए। Apart from that guys, regular हर एक एग्जाम की यहाँ पे टेस्ट सीरीज अवेलेबल रहती है और आप सब जानते हो टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज के बारे में कि this is one of the authentic test series जो कि आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है। तो सारे एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज गाइस यहाँ पे पहले से इंक्लूडेड रहती है, आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। और जैसे जैसे हमारे एग्जाम्स आते जाते हैं ये टेस्ट सीरीज हमारी अपडेट होती जाती है। अपार्ट फ्रॉम that guys, अब आती है इसके प्राइस की बात। तो यार अभी ना टेस्ट बुक का छह जनवरी को एक पर्टिकुलर नौ साल कंप्लीट हुए हैं, उसके उपलक्ष्य में आप लोगों को टेस्ट बुक की पूरी टीम ने गिफ्ट दिया है कि छह महीने वाला सब्सक्रिप्शन इन सारी चीजों का जो इसमें सब इंक्लूडेड है, उसमें टू मंथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी है और वो मात्र थ्री नाइन वन नाइन का है। और जब वो मात्र थ्री नाइन वन नाइन का है तो मैं आपको एक ही चीज बोलूंगा कि अगर ये सिर्फ थ्री नाइन वन नाइन का है, अगर ये सिर्फ थ्री नाइन वन नाइन का है गाइस, ये अगर सिर्फ थ्री नाइन वन नाइन का है और अगर आप इसमें भी एक कूपन कोड अप्लाई कर देते हो और उस कूपन कोड का नेम है मोहित के, बेटा मोहित के टेस्ट बुक का एकमात्र यूनिवर्सल कूपन कोड है। यूनिवर्सल कूपन कोड वो कूपन कोड होता है जो सबसे ज्यादा डिस्काउंट प्रोवाइड करता है और सब जगह एप्लीकेबल होता है। SSC, banking, defence, UPSC, insurance, police, teaching, training, GATE, ESE, AE, JE, civil, mechanical, electrical, electronics, railways, UGC NET and CUET. Guys ये सब जगह एप्लीकेबल होता है और जैसे आप इसको अप्लाई करोगे इसमें आपको एक और डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड गाइस ये इसकी सबसे बेस्ट प्राइस हो जाएगी। तो जैसे ही भाई मैं अप्लाई करने जाऊंगा तो आप लोग देखोगे यहाँ पे टेस्ट बुक का एकमात्र यूनिवर्सल कोड अपन ने अप्लाई कर दिया और जैसे ही अप्लाई कर दिया तुरंत इसकी प्राइस जो है वो four six three nine, three six three nine हो जाती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, टेस्ट बुक कभी नहीं चाहता कि आप ट्वेल्व मंथ्स की तरफ जाएं, क्योंकि टेस्ट बुक भी चाहता है बच्चे के पास सोलह महीने के लिए कोई चीज है, लेकिन बच्चे का पेपर तो छह महीने में भी निकल सकता है, और ना ही हम ये चाहते हैं। बट ये दोनों हमने इसलिए बना के रखे हैं क्योंकि जो कुछ बच्चे कॉलेज में होते हैं सेकंड थर्ड ईयर में, तब से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, और कुछ बच्चे जॉब में होते हैं तो उन लोग के लिए है ये। लेकिन अगर आप उस फेज में नहीं है तो वी ऑल्सो रिकमेंड यू कि आप छह महीने के लिए जाएं, ठीक है। चलो तो भाई आ जाते हैं अब कंट्रोल सिस्टम की दुनिया में। fifty students are right now. Sir जो लाइव टेस्ट देता है उसकी उसकी क्या होती है, उसकी क्या यस आयुषी, बिल्कुल बिल्कुल, सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आपको असलियत पता चलेगी, सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आपको असलियत पता चलेगी, है ना। चलिए तो स्टार्ट कर देते हैं, है ना। गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलो तो भाई आज कंट्रोल सिस्टम की दुनिया में चलते हैं और कंट्रोल सिस्टम के हॉट टॉपिक्स को बेहतरीन तरीके से रिवाइज करते हैं ए एंड जे लेवल के स्टैंडर्ड पे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which of the following system are marginal stable. इनमें से बेटा कौन सा सिस्टम ऐसा है जो मार्जिनल स्टेबल की कैटेगरी में आता है? मार्जिनल स्टेबल की कैटेगरी में कौन सा सिस्टम आता है? मतलब मान लीजिए ये हमारे पास बेटा चार सिस्टम है और ये चार सिस्टम के हमारे आउटपुट है, ठीक है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा ऐसा है जो मार्जिनल स्टेबल की कैटेगरी में आता है। मार्जिनल स्टेबल की कैटेगरी में आने वाला कौन सा ऐसा सिस्टम है जिसका आउटपुट ऐसा होना चाहिए? तो भाई बात आती है हमारा जो सिस्टम होता है कंट्रोल सिस्टम, मतलब होता क्या है बेटा कि जब आपने किसी सिस्टम के अंदर इनपुट दिया तो आपको नो डाउट आउटपुट तो मिलना ही मिलना है, ठीक है। बट ये सिस्टम जो होता है वो कभी कभी स्टेबल होता है, कभी कभी अनस्टेबल होता है, कभी कभी मार्जिनल स्टेबल होता है। ये इसकी कुछ खासियत और विशेषताएं होती है। तो अब आपको इसमें से यही बताना है कि ये सिस्टम जो है वो स्टेबल है, मार्जिनल स्टेबल है, ये मतलब कौन सा सिस्टम इसमें से स्टेबल है और कौन सा सिस्टम इसमें से अनस्टेबल है। ये आप लोग देख रहे हो किस तरीके का सिग्नल है बेटा। ये सिग्नल हमारा कैसा है? डिकेइंग साइनोसॉइड। कैसा सिग्नल है ये? डिकेइंग साइनोसॉइड, मतलब एक ऐसा साइनोसॉइड जो डिके हो रहा है, और ये डिके इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने उसके अंदर क्या मल्टीप्लाई कर दिया, एक्सपोनेंशियल टर्म मल्टीप्लाई कर दिया। तो इस इस सिग्नल का जो एनवेलप है वो कुछ समवॉट लाइक ऐसा बनता है। इस सिग्नल का जो एनवेलप है वो समवॉट लाइक कुछ इस तरीके का बनना चालू हो जाएगा। तो ये हमारे सिग्नल का क्या बनना चालू हो जाएगा बेटा, एनवेलप बनना चालू हो जाएगा। दूसरा बेटा सिग्नल हमारा जो है ये रैंप सिग्नल है। ये कैसा सिग्नल है हमारा? रैंप सिग्नल है। तीसरा जो हमारा सिग्नल है वो हमारा यूनिट स्टेप सिग्नल है। और चौथा जो हमारा सिग्नल है वो हमारा साइनोसॉइडल सिग्नल है, ठीक है। तब आपको बताना इसमें से मार्जिनल स्टेबल कौन सा है। तो बेटा इसमें से मार्जिनल स्टेबल सिग्नल मात्र एक ही है और वो कौन सा है बेटा? ये वाला। क्यों? क्योंकि मैं बता देता हूं, मार्जिनल स्टेबल सिस्टम वो सिस्टम होता है जो कभी भी, है ना, मार्जिनल स्टेबल सिस्टम वो सिस्टम होता है जो कभी भी बेटा कन्वर्ज नहीं होता। कन्वर्ज नहीं होता यानी कि जिसका एनवेलप कांस्टेंट होता है, जिसका एनवेलप कांस्टेंट है ये कभी कन्वर्ज नहीं हो रहा है, ऐसे सिस्टम को बोलते हैं मार्जिनल स्टेबल सिस्टम। क्या बोलते हैं? Marginal stable system. क्या समझ में आया? क्या क्लियर समझ में आया? समझ में आया? यस सर। बेटा ये रैंप जो है ये साला बढ़ता ही जा रहा है। अबे जीवन में बढ़ता ही जाएगा तो फूट जाओगे ना। अब मान लो कोई खाना ज्यादा खाता है तो भाई उसका पेट बड़ा होता जा रहा है। अब पेट बड़ा होता जाएगा तो एक दिन पेट बहुत ही बड़ा हो जाएगा ना, तो ये अनस्टेबिलिटी की निशानी है, स्टेबिलिटी की, ये अनस्टेबिलिटी की निशानी है, राइट। बट अगर पेट कांस्टेंट है तो ये मार्जिनल स्टेबल की कैटेगरी में आता है। मतलब हमें डर लगता है क्या, अगर ये डिके होने लग गया तो ये स्टेबल में आ जाएगा, लेकिन ये बढ़ गया तो अनस्टेबल में आ जाएगा। इसलिए मार्जिन लेके चलना है, that is called marginal stable. Clear है क्या?
चलो चलिए आ जाइए नेक्स्ट। अब ये सवाल है, अरे भैया केविन बेटा तेरे को पता ना मेरी क्लास में ऐसा हो सकता है क्या कि तेरे को कुछ समझ में नहीं आए, तू दो घंटा क्लास देख ली उसके बाद क्लास तू भूल के बता देना जो मैंने तेरे को पढ़ाया, तू भूल के बता देना तेरे बस का हो तो जो मैंने पढ़ाया हो, ठीक है, मैंने वादा कर दिया अभी से। चलो तू भूल के बता देना मेरे को कि जो आप पढ़ा रहे हो वो मैं भूल गया, ऐसा बताना मेरे को क्लास के बाद। Determine the type and order of the given transfer function. Sir ये ट्रांसफर फंक्शन क्या चीज है? चलिए तो बेटा ट्रांसफर फंक्शन का मतलब क्या होता है, जैसा कि मान लीजिए ये आपका एक कंट्रोल सिस्टम है, ये मान लीजिए आपका एक कंट्रोल सिस्टम है, तो ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, ये एक कंट्रोल सिस्टम है और इस कंट्रोल सिस्टम का इनपुट है बेटा आर ऑफ एस और इस कंट्रोल सिस्टम का आउटपुट है सी ऑफ एस। तो होता क्या है, ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है बेटा, ट्रांसफर फंक्शन जो होता है वो बेसिकली क्या होता है, लाप्लास ट्रांसफॉर्म होता है किसका, आउटपुट अपॉन इनपुट का। तो अगर हम आउटपुट अपॉन इनपुट का लाप्लास ट्रांसफॉर्म लेके चलें, आउटपुट अपॉन इनपुट का लाप्लास ट्रांसफॉर्म लेके चलें, तो उसके रेशियो को बोलते हैं ट्रांसफर फंक्शन। यानी कि जो आपका आउटपुट है उसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म ले लीजिए, डिवाइड बाय इनपुट का लाप्लास ट्रांसफॉर्म ले लीजिए, इसके रेशियो को ट्रांसफर फंक्शन बोलते हैं। और ये भी ध्यान रखना है इसमें इनिशियल कंडीशन क्या लेनी होती है, जीरो। इनिशियल कंडीशन क्या लेनी होती है, जीरो। अब इस मोमेंट पे तो आपको इनिशियल कंडीशन समझ में नहीं आएगी कि साला ये होता क्या है, लेकिन initial condition should be taken as zero. तो अब आपके सामने आज यहाँ पे एक ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है किसी सिस्टम का, हमें नहीं पता ये सिस्टम क्या है। आपको बोला गया इसका टाइप और ऑर्डर क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात। अब साला ये पता होना चाहिए ऑर्डर और टाइप क्या होता है। ऑर्डर मतलब ये होता है कि भैया ट्रांसफर फंक्शन की हाईएस्ट डिग्री कितनी है, एस की, तो एस की हाईएस्ट डिग्री कितनी है, तो अंदर देखो एस को एस से मल्टीप्लाई करोगे, थोड़ा सा जूम कर देता हूं, अंदर एस को एस से मल्टीप्लाई करोगे, बेटा इधर आ जाओ मेरे लाल, चलो तो मेरे लाल इधर आ जाओ, मेरे गुलाल इधर आ जाओ, ये आ गया। तो भैया यहाँ पे आप लोग देखोगे, यहाँ पर आप लोग देखोगे कि भैया नीचे यहाँ पर ये ये आपको जो दिख रहा है एस इंटू एस स्क्वायर कितना हो जाता है, एस क्यूब, और उसके बाद वापस से एस एक और मल्टीप्लाई तो कितना हो जाएगा, एस की पावर फोर। तो कुल मिलाकर के एस की पावर फोर तो है आपके पास, तो डिनोमिनेटर में कुल मिलाकर के एस की पावर आपके पास फोर अवेलेबल है, डिनोमिनेटर में कुल मिलाकर एस की पावर फोर अवेलेबल है। तो भैया हाईएस्ट पावर ऑफ एस को क्या बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं या ऑर्डर बोलते हैं। तो ऑर्डर तो चार है। अब साला आता है टाइप, टाइप कैसे निकालते हैं, तो टाइप जो होता है बेसिकली, जो टाइप होता है, है ना, टाइप के बारे में बता देता हूं। हमारा जो बेटा टाइप होता है, टाइप क्या होता है, टाइप होता है बेसिकली, टाइप पता करने के लिए क्या करते हैं, number of number of zeros, number of poles at origin. बेटा number of poles at origin, तो ओरिजिन पर कितने नंबर ऑफ पोल्स हैं, ओरिजिन पर कितने नंबर ऑफ पोल्स हैं, इनको बोलते हैं टाइप। अब ओरिजिन कहाँ है? ओरिजिन मतलब होता है जीरो, तो जीरो पे कितने पोल है बेटा? इसमें एक पोल तो ये रहा एस, किसकी वैल्यू पर है ये? माइनस टू पे। फिर यहां से भी कुछ पोल निकल के आएंगे और एक एस एस ये रहा। तो आप मुझे बताइए कितने पोल ओरिजिन पे है बेटा? तो एकमात्र पोल ओरिजिन पे है वो ये वाला है, मतलब कुल मिला के नीचे देखो एस अकेले कितने हैं, वो पोल ओरिजिन पर है और वो पोल ओरिजिन पे है तो वही उसका टाइप हो गया। तो कितने पोल ओरिजिन पे? एक, और ऑर्डर कितना है? चार। तो ये क्या हो जाएगा बेटा? Type one and type order four system. Clear? दिल ने ये कहा है दिल से। क्या हो गया भाई, क्या हो गया? कोई दिक्कत आ रही है क्या बेटा समझने? कोई दिक्कत आ रही है क्या? कोई इशू है? Let me check it. कोई इशू आ रहा है क्या? क्लियरिटी है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, Bode plot is applicable for, Bode plot is applicable for, Bode plot किसके लिए एप्लीकेबल होता है भाई? आपके पास तीन प्लॉट होते हैं कंट्रोल सिस्टम में, one is Bode plot, one is Nyquist plot and third one is one polar plot. तो आपका बोडे प्लॉट किस चीज के लिए एप्लीकेबल होता है? कुछ दिक्कत आ रही है तुम लोगों को? है? वीडियो क्लियर नहीं आ रही है? वेट करो एक मिनट। वीडियो क्लियर नहीं आ रही तो वेट करो एक मिनट, वेट करो एक मिनट, वीडियो क्लियर करते हैं, वीडियो क्लियर करते हैं, वेट करो एक मिनट, वीडियो क्लियर करते हैं, वेट करो एक मिनट। चलो अभी क्लियर है, अभी क्लियर है, आई होप अभी क्लियर है, आई होप अभी क्लियर है, क्लियर है ना? चलो अभी क्लियर है भाई, आ जाओ आ जाओ। Bode plot is applicable for, Bode plot किसके लिए एप्लीकेबल होता है बेटा? मिनिमम फेज नेटवर्क के लिए, नॉन मिनिमम फेज नेटवर्क के लिए, ऑल पास नेटवर्क के लिए या every network of the control system. तो बेटा बोडे प्लॉट एप्लीकेबल होता है मिनिमम फेज सिस्टम के लिए। किसके लिए? मिनिमम फेज सिस्टम के लिए। बेटा दो तरीके के कंट्रोल सिस्टम होते हैं, एक होता है मिनिमम फेज और एक होता है नॉन मिनिमम फेज। अभी के लिए दो मिनट के लिए याद रख लेना, आने वाले समय में मतलब इसके बाद वाली जो कुछ क्वेश्चंस आएंगे ना तो मैं दोनों के बारे में बताऊंगा, एक मिनिमम फेज सिस्टम क्या होता है और एक नॉन मिनिमम फेज क्या होता है। किसी बच्चे के मन में ये भी आ सकता है मैक्सिमम फेज भी होता है क्या? नहीं, एक मिनिमम होता है, एक नॉन मिनिमम होता है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा बेटा इसके बाद बोडे प्लॉट के लिए कि इसमें से मिनिमम फेज सिस्टम और नॉन मिनिमम फेज सिस्टम होता क्या है, और minimum phase non minimum phase system जब मैं आपको बता दूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि बोडे प्लॉट बेसिकली किसके लिए एप्लीकेबल है। तो अभी राइट now बोडे प्लॉट किसके लिए एप्लीकेबल है? मिनिमम फेज सिस्टम के लिए। क्लियरिटी है? Yes sir.
चलो तो अभी मैं आपको बताऊंगा, चिंता मत करो, ठीक है। चलो, for root locus which of the following are starting points, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रूट लोकस की डेफिनेशन है बेटा। रूट लोकस जो है वो कहां से शुरुआत होता है और कहां पे खत्म होता है। रूट लोकस जो होता है बेटा सबसे पहले तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन का बनता है। रूट लोकस जो होता है सबसे पहले तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन का बनता है। अब इसकी शुरुआत कहां से होती है और कहां पे इसका अंत होता है, इसकी शुरुआत कहां से होती है और कहां पे इसका अंत होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कहां से भाई इसकी शुरुआत होती है, कहां पे अंत होता है। जैसे आप लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देखी होगी, हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है, नेगेटिव चार्ज पे जाके खत्म होती है। आप लोगों ने डाइपोल की डायरेक्शन देखी होगी, नेगेटिव चार्ज से चलती है, पॉजिटिव चार्ज पे जाके खत्म होती है। ऐसे भैया हमारा रूट लोकस है, ये कहां से चालू होता है और कहां पे खत्म होता है। तो रूट लोकस हमारा चालू होता है बेटा कहां पे, ओपन लूप पोल से, यानी कि ओपन लूप पोल से चालू होता है, ठीक है, ओपन लूप पोल से चालू होता है और ये खत्म हो जाता है जाके कहां पे, ओपन लूप जीरो पे। कहां जाके खत्म हो जाता है, ओपन लूप जीरो पे। तो स्टार्ट होता है पोल से, खत्म होता है जीरो पे। मान लो अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए अगर मान लो यहाँ पे चार पोल अवेलेबल है बट जीरो केवल तीन ही है, तो एक एक कहां चला जाएगा, इंफिनिटी पे। मान लो अगर जीरो चार है, पोल केवल तीन है, तो एक कहां से आएगा, इंफिनिटी से। बिल्कुल वैसा ही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी चलता है गाइस, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए next, the number of branches of the root locus of equation is is when k varies from k की वैल्यू अगर माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी वेरी होता है तो नंबर ऑफ ब्रांचेस कितनी होगी रूट लोकस इस इक्वेशन की, कितनी ब्रांचेस इस रूट लोकस इक्वेशन की निकल के आएंगी। जल्दी कैलकुलेट करो कितनी ब्रांचेस निकल के आती हैं अगर k की वैल्यू को हम यहां से यहां तक वेरी करते हैं। तो आई डोंट आई होप कि अभी आप ये नहीं कर पाओगे, वेट करते हैं थोड़ा सा और बेसिक कॉन्सेप्ट लाते हैं फिर लेके आता हूं मैं। If the damping factor of control system is unity its response will be. अगर डैम्पिंग फैक्टर, डैम्पिंग फैक्टर क्या होता है बेटा हमारा, आपको पता होना चाहिए। डैम्पिंग फैक्टर होता है जीटा, जीटा भी बोलते हैं और डेल भी बोलते हैं, दोनों में से जो आपको बोलना है बोलिए। जीटा भी होता है, डेल भी होता है। तो अगर डैम्पिंग फैक्टर हमारा बेसिकली कैसा है बेटा कंट्रोल सिस्टम का यूनिटी है, तो रिस्पॉन्स कैसा होगा, जल्दी बताओ फटाफट रिस्पॉन्स कैसा होगा। ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, रिस्पॉन्स कैसा होगा, ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है। चलो तो इसकी कहानी को जरा समझ लेते हैं। यहां से इस टॉपिक से आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। बेटा एक सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम की अगर मैं बात करूं, एक सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम की अगर मैं बात करूं, सीएस मतलब कंट्रोल सिस्टम, तो इसका जो ट्रांसफर फंक्शन होता है, स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन जो इसका होता है, तो इसका जो स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन होता है वो बेसिकली होता है ओमेगा एन स्क्वायर, याद करते जाना है ना, S square plus two zeta omega n S plus omega n square. ये हमारा बेटा क्या होता है, एक स्टैंडर्ड कंट्रोल सिस्टम का, एक सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन हमारे पास होता है omega n square upon S square plus two del omega n S plus omega n square. Clear हो गई ये बात? Yes sir. अब यहां पर जो अगर हम बात करें, यहां पर अगर हम बात करें तो डेल को हम लोग बोलते हैं डैम्पिंग फैक्टर, डेल को हम लोग क्या बोलते हैं? Damping factor. और बेटा ओमेगा एन क्या होता है, फॉर्मूले सब याद रखना। ओमेगा एन को बोलते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी। क्या बोलते हैं? Natural frequency. क्या बोलते हैं? Natural frequency. एक और फ्रीक्वेंसी होती है बेटा यहाँ पर जिसको बोलते हैं ओमेगा डी। क्या बोलते हैं? Omega D. ओमेगा डी को बोलते हैं डैम्ड फ्रीक्वेंसी। क्या बोलते हैं? Damped frequency. सर क्या होती है damped frequency? Omega D basically हमारा होता है omega n under root of one minus del square. इसको हम लोग बोलते हैं बेटा डैम्ड फ्रीक्वेंसी, यानी कि डैम्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस। ये हमारा ओमेगा डी होता है। ये हमारा सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम के बारे में हम लोगों ने देख लिया। ये हमने बेटा सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम के बारे में देख लिया। अब यहाँ पे विचित्र विचित्र टाइप की बातें होती हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए आपकी डेल की वैल्यू वन है तो इस सिस्टम को बोलते हैं क्रिटिकली डैम्ड। इस सिस्टम को क्या बोलते हैं? Critically damped. क्या बोलते हैं इसको? क्रिटिकली डैम्प बोला जाता है, क्रिटिकली डैम्प्ड बोला जाता है। अगर हमारे डेल की वैल्यू जीरो है तो इस सिस्टम को क्या बोलते हैं? डेल की वैल्यू सीधे जीरो कर दी, मतलब कोई डैम्पिंग ही नहीं है, इस कोई डैम्पिंग नहीं है, इसको क्या बोलते हैं? अनडैम्प। क्या बोलते हैं इसको? अनडैम्प्ड बोला जाता है। अगर मान लीजिए हमारे डेल की वैल्यू जो है वो जीरो से लेके वन तक है, अगर हमारी डेल की वैल्यू जो है वो जीरो से लेके वन तक है, ऐसे सिस्टम को हम लोग बोलते हैं बेटा क्या? अंडर डैम्प्ड। क्या बोलते हैं? Under damped system. ऐसे सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं? Under damped system. ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? Under damped system. तो डेल की वैल्यू अगर आपकी जीरो से वन हो जाती है तो इसको हम लोग बोलते हैं अंडर डैम्प्ड सिस्टम। लेकिन अगर मान लीजिए आपकी डेल की वैल्यू वन से ज्यादा हो जाए, आपकी डेल की वैल्यू अगर वन से ज्यादा हो जाती है तो इसको हम लोग बोलते हैं ओवर डैम्प्ड सिस्टम। क्या बोलते हैं? Over damp system, over damped system बोला जाता है इसको, ठीक है। और बस तो ये याद रख लेना भैया आप लोग। क्लियरिटी है क्या? यस सर, क्लियर। चलो क्लियरिटी है, ठीक। तो बेटा ये पांच, चार से पांच पॉइंट्स हमेशा के लिए याद रखना, ठीक है। ये चार से पांच पॉइंट्स हमेशा के लिए याद रखना, ये कंट्रोल सिस्टम के लिए बहुत बेसिक्स हैं और ये हमेशा से याद रख लेना। क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट बेसिक पॉइंट्स है कंट्रोल सिस्टम के लिए, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। क्लियरिटी है क्या? Yes sir. अरे क्लियर है? क्लियर है? क्लियर हो गया? परफेक्ट है, याद रख पाओगे? अरे परफेक्ट है, याद रख पाओगे? चलो चलो बहुत बढ़िया। अब हमारे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगर हमारा डैम्पिंग फैक्टर कंट्रोल सिस्टम का यूनिटी हो जाता है तो रिस्पॉन्स कैसा हो जाएगा?
अगर हमारा डैम्पिंग फैक्टर कंट्रोल सिस्टम का यूनिटी हो जाएगा तो रिस्पॉन्स कैसा हो जाएगा? तो रिस्पॉन्स कैसा हो जाता है? ऑसिलेटरी हो जाता है, अनडैम्प्ड हो जाता है, अंडर डैम्प होता है, क्रिटिकली डैम्प्ड होता है। अभी थोड़ी देर पहले बताया था मैंने क्या, क्रिटिकली डैम्प्ड। तो अगर डेल की वैल्यू हमारी वन यूनिटी हो जाती है, डेल जीटा जो भी बोलना है आपको, ये वन हो जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग? क्रिटिकली डैम्प सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Critically damp system. Next question, determine the value of K for stability of a unity negative feedback system whose open loop transfer function is this. भैया ये एक सवाल है आप लोगों के सामने, इसको मैं बंद कर देता हूं ताकि आप लोगों को प्रॉपर तरीके से दिखना चालू हो जाए। तो ये महाशय को अपन बंद कर देते हैं, ये महाशय भी अपने गायब हो जाते हैं। चलिए तो बेटा आपको वैल्यू ऑफ के निकालना है for stability of unity feedback system. ये क्वेश्चन है बेटा राउत का। किसका क्वेश्चन है ये? राउत। किसका क्वेश्चन है ये? राउत हर्विट्स का। तो इस क्वेश्चन के साथ साथ आप लोग राउत हर्विट्स सीखना लग जाओगे। इस क्वेश्चन के बाद आप लोगों को मैं राउत हर्विट्स सिखा दूंगा, राउत हर्विट्स क्या होता है। इस क्वेश्चन के बाद मैं आप लोगों को राउत हर्विट्स सिखा दूंगा, राउत हर्विट्स होता क्या है। तो डिटरमाइन करना है value of K for stability of a unity feedback system whose open loop transfer function is given by. तो ये open loop transfer function given है आपको, राउत हर्विट्स की वैल्यू कैलकुलेट, राउत हर्विट्स लगाना है। जिन बच्चों को आता है वो एक बार कैलकुलेट करके देख लें, जिनको नहीं आता उनको मैं सिखाऊंगा। और सेशन को लाइक एंड शेयर कर देना भाई, सेशन को लाइक एंड शेयर कर देना, ठीक है। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहना भाई। कुछ बच्चों के कुछ बच्चों ने हाथ खड़े कर दिए पंद्रह मिनट में, और लो, लो, मैं नहीं पढ़ूंगा कंट्रोल सिस्टम, और फिर जब पेपर आएगा तो सब कंट्रोल सिस्टम पढ़ा दो। जब पढ़ाया जाता है तब मतलब नहीं रहता ना, तब थोड़ी मतलब रहता कंट्रोल सिस्टम से। जब पढ़ाया जाता है तब मतलब नहीं रहता, मतलब कब निकल के आता है? जब जरूरत पड़ती है। सही बात है भाई, इंसान को जब जरूरत पड़ती है, है ना, इंसान को जब जरूरत पड़ती है तभी तो तभी तो बात काम करेगा। सही बात, सच्चाई तो है ही, इस सच्चाई से मुकर नहीं सकते भाई। जब जरूरत पड़ती है, भूख लगती है तभी तो भागता खाने के लिए। सही बात है, पहले से नहीं सोचते ना कि खाना खाने के लिए क्या करना पड़ेगा, भूख लगती है तो बिल बिलाता है फिर। चलो, determine the stability, determine the stability, determine the value of K for stability. अब ये प्रवीण भाई को देख लो, प्रवीण भाई अपन रेलवेज में जॉब करते हैं ना अभी राइट now. अभी प्रवीण भाई को देख लीजिए आप, प्रवीण भाई अपन रेलवेज में जॉब कर रहे हैं ना राइट now. हाँ, एएलपी है या लोको पायलट है, असिस्टेंट लोको पायलट कौन है अपन? यस सर। तो रेलवे में बेटा अपन कौन सी पोस्ट पे अभी एएलपी पे है क्या? लंच कर रहे हैं तो न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन नहीं कर सकते सर, मतलब जरूरी है लंच करना, चलो कर लो लंच। एएलपी है। अब ये प्रवीण भाई एएलपी है, अब ये प्रवीण भाई एएलपी है, ठीक है। अब आप लोग देख लो बेटा इसको, ये हर क्लास में अवेलेबल रहते हैं। ये कैसे अवेलेबल रहते हैं? ये छुट्टी ले लेके जॉब से। अब आप समझते हो ना एएलपी का जॉब क्या होता है, है ना, एएलपी का जॉब क्या होता है, तो सारे बच्चों को समझ में आता होगा ना। But anyhow anyhow he can able, मतलब भाई, मतलब कर रहा है ना, ही इज डूइंग ना, क्या मोटिवेशन है? ऑलरेडी जॉब है उसके पास, मोटिवेशन क्या है? दो मिनट के लिए उसको ये लगता होगा जॉब करने के बाद कि यार थक गया यार, भाड़ में जाना नहीं पड़ रहा, अब चलो जो हो गया सो हो गया, क्या ही फर्क पड़ता है जीवन में, पैसा आ तो रहा है। लेकिन जिल अंदर से उतनी ज्यादा होनी चाहिए कि जो है और आगे जाना है। That is the important part guys, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है जिंदगी का, हमेशा ध्यान रखना है ना, ये हमेशा ध्यान बचा के रखना और कुछ नहीं। चलिए आ जाइए गाइस, तो अब राउथ हर्विट्ज सीखते हैं। तो बेटा राउथ हर्विट्ज जो होता है, पहले तो होता क्या जरा वो सुनना है ना। राउथ हर्विट्ज क्या होता है बेटा, एक कंट्रोल सिस्टम को हम लोग कुछ इस तरीके से बनाते हैं, एक कंट्रोल सिस्टम को हम लोग कुछ इस तरीके से बनाते हैं, एक कंट्रोल सिस्टम हम लोग कुछ इस तरीके से बनाते हैं। ये हमारा जीएस है बेटा और ये हमारा एचएस है। एक कंट्रोल सिस्टम हम लोग कुछ इस तरीके से बनाते हैं, ये हमारा जीएस है और ये हमारा एचएस है, ठीक है। और इन दोनों का जो हमारा आउटपुट निकल के आता है वो हमारा निकल के आता है सी ऑफ एस। और उसके बाद बेटा यहाँ पर एक समर लगा रहता है, ठीक है, यहाँ पर एक समर लगा रहता है और ये जो समर हमारा होता है बेसिकली ये हमारा नेगेटिव फीडबैक होता है। तो हमारा इनपुट जो होता है वो आर ऑफ एस होता है। तो हमारा इनपुट जो है वो आर ऑफ एस है, ठीक है, और ये हमारा आउटपुट है, ठीक है, और सी ऑफ एस। तो होता क्या है बेटा, आज से याद रखना, एक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन, एक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन की अगर मैं बात करूं, एक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो वो बेसिकली हमारा होता है जीएस अपॉन, है ना, जीएस एचएस। एक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है बेटा हमारा जीएस एचएस, ये हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है। ये हमारा क्या होता है बेटा, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं जीएस एचएस। ये हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है। जब बेटा ये हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है तो मैं यहाँ पे आपको एक चीज बोलना चाहता हूं, अगर ये हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है, अगर ये हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है तो क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन भी होगा। यस सर। तो बेटा अगर हम लोग क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन की बात करें, अगर हम लोग क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन की बात करें, अगर हम लोग क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन की बात करें तो हमारा जो क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है ये बेसिकली कितना होता है बेटा, ये होता है हमारा GS upon one plus GS H S. ये हमेशा याद रखना, वन प्लस जीएस एचएस, ये हमारा क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है। फिर से बोल देता हूं, दुनिया का कोई भी सिस्टम कंट्रोल सिस्टम का ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ये ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है, ये क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन है। क्लियर हो गई बात? Yes sir. अब यहां पर याद रखना बेटा, इस वन प्लस जीएस एचएस को अपन लोग एक नाम देते हैं, one plus GS into H S अगर अपन कर देते हैं और इक्वेट कर देते हैं उसको जीरो से, तो इसको अपन लोग प्यार से बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग? कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। इसको प्यार से अपन लोग क्या बोलते हैं? कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। इसको प्यार से अपन लोग क्या बोलते हैं? Characteristic equation. इस इक्वेशन को प्यार से बोला जाता है गाइस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। ये आपके सामने आ गई कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, खत्म करें इसको, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे देखो आपके सामने क्या लिखा है, determine the value of K for stability of unity feedback. और बेटा राउथ हर्विट्ज के लिए जो जरूरत होती है वो होती है जरूरत किसकी? कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन की। बिना कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के राउथ हर्विट्ज सॉल्व नहीं होता, ठीक है सर। आज आपके सामने यहाँ पे ये लिखा हुआ है ट्रांसफर फंक्शन। एक्चुअल में ये ट्रांसफर फंक्शन के बारे में वो ये बोल रहा है कि ये जीएस की वैल्यू है और उसने बोल दिया है कि आपका जो यूनिटी फीडबैक है यानी कि हमारा एचएस की वैल्यू क्या हो चुकी है, वन हो चुकी है। तो बेटा जीएस की वैल्यू आपको दी है, एचएस की वैल्यू तो वन हो चुकी है। तो सबसे पहले तो बेटा राउथ हर्विट्ज निकालने के लिए आपको कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन पे जाना पड़ेगा।
तो जब मैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन पे जाऊंगा राउथ हर्विट्ज के केस में, तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या निकल के आ जाएगी, वन प्लस, ठीक है, वन प्लस, और ये क्या निकल के आया, k upon s into s plus one into s plus five. तो one plus k upon s into s plus one into s plus five, ये हमारा निकल के आ गया भैया, इक्वल टू कर दिया हमने क्या, जीरो। ये हमारा क्या निकल के आया चाचा, ये हमारा क्या निकल के आया, ये हमारा क्या निकल के आया भैया, तो ये हमारा निकल के आया क्या, ये हमारे निकल के आया कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। अब ये तो आ गया कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। जब ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ गया तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जब ये आ गया तो उसको सॉल्व कर लेते हैं, कर लो भैया क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा s into s square plus plus five s plus s that is called six s plus five, six s plus five, six s plus five plus k should become equals to zero. तो बेटा ये कितना निकल के आ जाएगा, s cube plus six s square plus five s plus k should become equals to zero. तो बेटा ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकल के यहाँ पे आ जाती है, ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन यहाँ पे निकल के आ जाती है। This is our actually a characteristic equation. जब बेटा ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकल के आ जाती है तो यहाँ पर हम लोग इसको राउथ हर्विट्ज सॉल्व करने के लिए करते क्या है, जरा वो सुन लेना। तो जब हम राउथ हर्विट्ज की बात करते हैं तो राउथ हर्विट्ज सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर अपन लोग चेक देखते हैं। यहाँ पे जब देखते हैं तो ये क्या लिखा रहता है हमारा, सुनते जाना ये क्या लिखा है, है ना। जब अपन लोग यहाँ पे देखते हैं तो ये क्या लिखा रहता है हमारा, तो बेटा यहाँ पे एस की पावर जो लिखी ना उसको ऐसे डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना चालू कर दो, s cube s square s की पावर वन एस की पावर जीरो, और कोई बची क्या, नहीं। अब इनके कोफिशिएंट लिखने का तरीका देखो इधर कैसे, ये इसका कोफिशिएंट कितना है वन, जो भी इसके बगल में तो उसको उसके बगल में लिख दो। फिर उसके बाद देखो एस स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है छह, तो उसको यहां लिख दो। फिर उसके बाद नीचे नहीं लिखना है, एस का कितना है फाइव, तो कहां लिख दो, यहां लिख दो। पहले आपको ये दोनों रो भरनी है पूरी, ऐसे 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 ऐसे, और ये लास्ट में बच जाता है एस की पावर जीरो का, तो यहां नहीं लिखना, उसको यहां लिख दो। मतलब कुल मिला के पहले आपको ये दोनों रो को भरना पड़ता है ऊपर वाली, उसके बाद आपको नीचे आना पड़ता है, अदरवाइज आपका ऊपर वाले में काम हो जाएगा। अब यहाँ क्या बचा, जीरो जीरो, तो यहाँ जीरो जीरो डाल दिया, दो रो भर गई ऊपर की। अब यहाँ पे सॉल्व करना चालू करना है। सबसे पहले जब आप सॉल्व करना चालू करोगे तो इसको इसमें मल्टीप्लाई करोगे, इसको इसमें मल्टीप्लाई करोगे, माइनस करोगे, इसको इसमें मल्टीप्लाई करके और डिवाइड इससे करोगे, यानी कि वन इंटू के, यानी कि वन इंटू के मैंने लिख दिया बेटा, माइनस सिक्स इंटू फाइव लिख दिया मैंने, six into five divided by क्या करना होता है, सिक्स करना होता है। सिमिलरली बेटा इसको भी इससे करना होता है और इसको भी इससे करना होता है। तो वन इंटू जीरो कितना हो जाएगा, वन इंटू जीरो जीरो और six minus zero, six into zero zero, zero by six zero, तो ये भी जीरो और ये भी जीरो, ठीक है। अब बच गया क्या, है ना, इसका इसके साथ, है ना। अब देखो ये पूरी टर्म का जब इसके साथ करोगे माइनस इसका इसके साथ करोगे तो जीरो आएगा, डिवाइड बाई करोगे तो अकेला के बच जाएगा, तो के जीरो जीरो खत्म हो गई, चारों रो कंप्लीट कर दी अपन ने। यस सर। अब एक्चुअली आपसे क्या बोला जाता है मैं आपको बताता हूं।
अगर बेटा आपका सिस्टम स्टेबल है, आपका सिस्टम अगर स्टेबल है तो याद रखना इस पूरी रो में पहली जो रो है इसमें कोई साइन चेंज नहीं होना चाहिए। साइन चेंज का मतलब होता है कि जैसा अभी ये टर्म पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव होना चाहिए और ये भी पॉजिटिव होना चाहिए। अगर ऐसा है तो तो सिस्टम स्टेबल है, लेकिन अगर एक भी साइन चेंज हो गया तो सिस्टम अनस्टेबल बन जाता है। एक भी हो गया तो सिस्टम स्टेबल तो नहीं है। मतलब अगर ये ये अब ये दोनों तो पॉजिटिव, इन दोनों में से कोई भी नेगेटिव हो गया तो सिस्टम आपका स्टेबल नहीं होगा। तो ऑल साइन चेंज को देखना है। अब ये पॉजिटिव अपने को अपने को क्या पूछा था क्वेश्चन में, अपने उस क्वेश्चन में पूछा था के की वैल्यू क्या होगी सिस्टम को स्टेबल बनाने के लिए। ठीक है भैया, तो के की वैल्यू सिस्टम को स्टेबल बनाने के लिए क्या होगी? सबसे पहले तो आपका जो ये वाला के दिख रहा है ये आपका जीरो से ज्यादा होना चाहिए। आपका जो ये के दिख रहा है ये आपका क्या होना चाहिए, जीरो से ज्यादा होना चाहिए पॉजिटिव के लिए, और ये क्वांटिटी भी आपकी जीरो से ज्यादा होनी चाहिए। तो ये क्वांटिटी कितनी है, के माइनस थर्टी बाई सिक्स। तो बेटा के माइनस थर्टी बाई सिक्स ये आपका जीरो से ज्यादा होना चाहिए। ये जीरो से ज्यादा कब होगा भैया, जब के की वैल्यू जो होगी वो थर्टी से ज्यादा होगी। जब थर्टी से ज्यादा होगी तो अपने आप पता चल जाएगा। तो के की वैल्यू बेटा जीरो से भी ज्यादा है और थर्टी से भी ज्यादा है, सॉरी हाँ के की वैल्यू जीरो से भी ज्यादा और थर्टी से भी ज्यादा, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। चेक कर लेते हैं क्या यही ऑप्शन में है क्या के की वैल्यू ग्रेटर देन थर्टी है। Yes, the correct answer is thirty. क्या राउत समझे? राउत समझे क्या? राउत समझे क्या? राउत समझे क्या? राउत समझे क्या? राउत समझ में आया? राउत समझे? थर्टी माइनस के होगा तो थर्टी माइनस के अगर ग्रेटर देन हो जाएगा गधों, थर्टी माइनस के जो ग्रेटर देन हो जाएगा, thirty minus k greater than zero हो जाएगा। तो तुम मेरे को एक बात बताओ, के की वैल्यू तीस से कम होनी चाहिए ना, तो के तो लेस देन थर्टी होना चाहिए ना, लेस देन थर्टी ऑप्शन में कहां है? कुछ भी देते हो मिला मिला गए हैं, वो मैट्राइसेस में करते हैं, राउत में नहीं। वो मैट्राइसेस में करते हैं, राउत में नहीं। कहां है डी ऑप्शन? हाँ चलो, तो यहां पर एक बहुत बड़ी गलती हम लोग जो करते हैं राउत में बच्चों, वो यही गलती करते हैं। एक राउत में हम लोग गलती करते हैं, हमारा ये कंफ्यूजन जो रहता है वो क्या रहता है, जरा ये सुनना, आप इधर सुनेंगे। क्या होता है बेटा, जब आप मैट्राइसेस पढ़ते हो तो मैट्राइसेस में भी क्या करते हो आप, दो बाय दो का डिटर्मिनेंट निकालते हो। इस दो बाय दो का डिटर्मिनेंट निकालने में आप करते क्या हो, है ना, करते क्या हो आप, one into k minus six into five, यही करते हो ना, one into k minus six into five. लेकिन ये राउत में क्या होता है, उल्टा चलता है, इसमें चलता है five into six minus one into k, है ना। तो बेटा राउत में मैट्राइसेस से उल्टा चलता है, ये मैंने अपनी हर मैराथन में बताया है आप लोगों को, इसलिए इसको हमेशा याद रखना। क्या, six into five, six into five minus one into k, one into k divided by six, ठीक है। ये हमेशा ध्यान रखिएगा, ये गलती आप लोगों से ना हो जाए, ठीक है। चलो तो भैया यहां पे आ जाएगा ये थर्टी माइनस के, और यहाँ पे आ जाएगा k लेस देन 30। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा डी। तो ये गलती बार बार ना हो, है ना, याद रखिएगा। क्लियर? चलिए, तो ये गलत क्या हो गया भाई साहब, completed diploma plus B complete diploma only tier 1 qualified tier 2 exam 12 if I get job any problem in future, no Ramaya Telugu, no no no. चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन। भैया ये एक सिग्नल फ्लो ग्राफ है, इसमें बताना है फॉरवर्ड पाथ कितने और लूप कितने। ये एक सिग्नल फ्लो ग्राफ है, ये जेई लेवल का सवाल है, एकदम परफेक्ट जेई लेवल का। इसमें आपको बताना है कितने फॉरवर्ड पाथ है और कितने लूप है। तो एक बार मैं बता देता हूँ, यहाँ पे बना देता हूँ, इसको ओवरराइट कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत ना आए। चलिए, ये आपके पास बेटा यहाँ पर एक बढ़िया तरीके का ये है, आपको बताना है यहाँ पे फॉरवर्ड लूप फॉरवर्ड पाथ कितने हैं और लूप कितने हैं। यहाँ पे आपको बताना है फॉरवर्ड पाथ और लूप कितने कितने अवेलेबल है। फॉरवर्ड पाथ और लूप बताना है आपको कितने कितने अवेलेबल हैं। फॉरवर्ड पाथ और लूप बताना है आपको यहाँ पे कितने अवेलेबल हैं। फॉरवर्ड पाथ और लूप बताना है आपको यहाँ पर कितने अवेलेबल हैं। फॉरवर्ड पाथ और लूप बताना है यहाँ पे कितने अवेलेबल हैं। जले फॉरवर्ड पाथ और लूप बताना है यहाँ पर कितने अवेलेबल हैं, कितने फॉरवर्ड पाथ और लूप अवेलेबल हैं। तो फॉरवर्ड पाथ का मतलब होता है भैया कि यहां से अपना रास्ता पकड़ लो, यहां पे खड़ी है चिंटी, चिंटी से मिलने जाना है चिंटू को, ठीक है, चिंटी से मिलने जाना है चिंटू को, ठीक है। तो भैया यहां से चलना चालू करेगा, कितने रास्ते हैं तो जरा देख लेते हैं। सबसे पहले यहां से ऐसे आएगा, आ गया, फिर यहां सीधा आ जाएगा, फिर यहां सीधा आ जाएगा, तो एक हो गया। दूसरा देखो यहां से आएगा ऐसे, तो कहाँ जाएगा, अब रास्ता कहाँ है, ऊपर जाने का, यहाँ चला गया, ऊपर जाने के बाद कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, अब यहाँ आने के बाद यहाँ चला गया, कितने हो गए, दो। और कोई तीसरा रास्ता दिख रहा है चिंटू से, चिंटी से मिलने का, यहाँ आने के बाद इधर जा सकता है क्या, नहीं, इधर जा सकता है क्या, नहीं, इधर जा सकता था, इधर जा सकता था, दोनों में चला गया, हाँ कोई रास्ता नहीं। तो दो फॉरवर्ड पाथ निकल के आ गए भाई हमारे, दो हमारे फॉरवर्ड पाथ निकल के आ गए, फॉरवर्ड पाथ हमारे दो आ गए। अब आता है लूप, लूप लूप खेलना है। लूप मतलब ये होता है कि भाई जिस पॉइंट से चले थे उसी पॉइंट पे वापस आ गए। तो जरा लूप देखो, एक लूप तो मुझे यहीं पे यही दिख रहा है, दिख रहा है क्या सबको लूप, ये दिख रहा है क्या, यहाँ से चले ऐसे करके वापस यहीं आ गए। दूसरा लूप देखो आपको यहाँ पे ये दिख रहा होगा, इधर से चले यहाँ पे वापस आ गए। तीसरा लूप आपको यहाँ पे ये दिख रहा होगा, इधर से चले वापस आ गए। चौथा लूप ये दिख रहा होगा, है ना, चौथा लूप ये वाला दिख रहा होगा, बड़ा वाला, कौन सा बड़ा वाला, ये वाला बे, ये वाला लूप देखो, ये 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 ये, ये लूप दिख रहा है, हाँ ये चौथा लूप हो गया। सिमिलरली एक और इसी तरीके का लूप बन रहा है, जरा गौर से देखोगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है, एक गौर से देखोगे तो पता चलेगा, ये, ये और ये, ये, ये और ये, पांच लूप हो गए। और बताओ, और बताओ, और कोई लूप है? एक दो तीन छोटे वाले हमने बना लिए, ठीक है, आ, चार ये वाला भी बना दिया हमने, पांच ये भी बना दिया हमने। कितने लूप हैं, कितने लूप हैं? पांच हैं, गुड, पांच हैं, पांच दिख रहे हैं, हाँ तो भाई दो फॉरवर्ड पाथ है और पांच लूप, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, चलिए अभी आप वापस बेटा राउथ हर्विट्ज का क्वेश्चन है, आपको बताना है इसके अंदर, ये वापस राउथ हर्विट्ज का क्वेश्चन है, आपको इसके अंदर ये बताना है कि ये जो ये जो ट्रांसफर फंक्शन है ये स्टेबल होने के लिए क्या होगा, मतलब इसमें के की वैल्यू क्या होंगी ताकि सिस्टम स्टेबल हो जाए, ठीक है, इसमें के वगैरह की वैल्यू कितनी होंगी ताकि सिस्टम स्टेबल हो जाए। तो यहाँ पर बेटा इन लोग ने करा क्या है, ये आपका के है नॉर्मली और ये के वन है, के वन है, के वन बाय एस है, और यहाँ पर ये क्या है भैया, एस प्लस वन है, और यहाँ पर ये क्या है, एस प्लस टू है। और यहाँ पर बेटा ये आपके सामने सिस्टम दिया, आपको बताना है के और के वन की वैल्यूज क्या होंगी ताकि सिस्टम स्टेबल हो जाए। जल्दी से राउथ हर्विट्ज लगाओ और सॉल्व करो, जल्दी से राउथ हर्विट्ज लगाओ और सॉल्व करो, जल्दी से राउथ हर्विट्ज लगाएंगे और सॉल्व करेंगे, जल्दी से राउथ हर्विट्ज लगाएंगे और सॉल्व करेंगे, जल्दी राउथ हर्विट्ज लगाइए और सॉल्व करिए फास्ट। और सेशन को गाइस लाइक करते रहेंगे दिल से एकदम। चलो जल्दी से करेंगे। आजकल बच्चा क्या करता है ना, बच्चा वो भूला नहीं है अभी, नहीं गर्मी की छुट्टी में नानी के घर जाना, पेपर दे के आ जाता, फिर बोलता है एक आध दो महीना तो कट ऑफ कट ऑफ खेल लेता हूँ। नहीं भाई, एक पेपर होने के बाद अगर मान लो उसको कोई प्राणी ये बोल दे कि भाई तेरे चांसेस हैं, यकीन मानो बच्चा दो महीने तक कट ऑफ कट ऑफ खेलता है जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता उसका। और फिर दो महीने बाद मेरे को आके बोलता सर बड़ा डिमोटिवेशन लग रहा है। क्यों सर? मेरा हुआ नहीं सर एग्जाम में, तो डीमोटिवेशन लग रहा है। तो मैंने बोला क्या कर रहा दो महीने से? सर दो महीने से पढ़ाई, सर बताओ आप क्या करूं, शुरुआत से स्टार्ट करना है। आप खुद ही उस पैशन पे नहीं हो तो फिर क्या ही बोलेगा कोई, नहीं। उस पैशन को आपने, उस पैशन को तो आपने हवा में ही निकाल दिया तो कोई क्या ही कर लेगा फिर जीवन में, नहीं। तो दो महीने तक कट ऑफ कट ऑफ खेलता है, कोई आ जाएगा यूट्यूब में बताने के लिए फलाना कट ऑफ जाएगा, दो महीने तक यही करता रहेगा बेटा बेटा बेटा, दो महीने तक यही करता रहेगा। फिर मान लो किसी ने बोल दिया भाई तेरे चांस हैं, हैं, अरे अपने आप को देख तो तेरे को लग रहा है अब तेरे चांस हैं।
इस देश में इमोशंस की इकोनॉमी है, ध्यान रखना है ना, बट इमोशंस के साथ खेलने की इकोनॉमी, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक्स के साथ खे, इकोनो, इमोशन के साथ खेलने वाला मामला नहीं है। इकोनॉमिक्स की, इमोशंस की इकोनॉमी है, वो समझ में आता है, है ना, कि भाई हमारे देश का आज हर एक बच्चा बिस्किट खाना, मतलब छोटा बच्चा बिस्किट खाना पसंद है उसको, तो पार्ले जी अंकल जी कभी पचास रुपए का बिस्किट नहीं बेच सकते, क्योंकि भारत देश को पता है छोटा बच्चा बिस्किट मांगेगा तो पचास रुपए कहाँ से अफोर्ड करेगा, है ना। तो इस देश में इमोशंस की इकोनॉमी, लेकिन इमोशन के साथ खेलना नहीं है भाई, है ना, इमोशन के साथ खेलना नहीं है। और वही लोग कर जाते हैं, आपके इमोशन के साथ खेलते हैं और आपका गेम खत्म हो जाता है। चलिए तो अब स्टार्ट कर लेते हैं बेटा अपन लोग, है ना, स्टार्ट कर लेते हैं अपन लोग। चलो तो यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले तो एक ब्लॉक ये वाला है और एक ब्लॉक ये वाला है, दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ता है कंट्रोल सिस्टम में, तो ऊपर वाला ओवरऑल ब्लॉक बनता है। चलिए तो ऊपर वाला ओवरऑल ब्लॉक बना लेते हैं। चलो ऊपर वाला ओवरऑल ब्लॉक बना लेते हैं। चलिए तो बेटा ओवरऑल जीएस की वैल्यू कितनी निकल के आएगी जरा देख लेते हैं। ओवरऑल जीएस की वैल्यू निकल के आ जाएगी K plus K one by S, और मल्टीप्लाई में ये हो जाएगा नीचे कितना, मल्टीप्लाई में हो जाएगा S plus one S plus two. तो मल्टीप्लाई में ये हमारे पास हो जाएगा बेटा कितना, S plus one and S plus two. तो ये मल्टीप्लाई में हमारा हो जाएगा S plus one S plus two. ये हमारा बेटा ओवरऑल जीएस निकल के आ गया। ये हमारा क्या आ गया, ओवरऑल जीएस की वैल्यू निकल के आ गई। नाउ गाइस यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एचएस की वैल्यू, जो नीचे वाला आपको पार्ट दिख रहा है ना एचएस, इसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू कितनी है वन। इसकी एचएस की वैल्यू बाय डिफॉल्ट कितनी है वन। तो इसकी एचएस की वैल्यू तो हमारी बाय डिफॉल्ट कितनी है बेटा वन। ये हमारा एचएस की वैल्यू, तो एचएस की वैल्यू हमारी बाय डिफॉल्ट वन है। अब हमने क्या करा, ट्रांसफर फंक्शन हमको कैलकुलेट करना है। तो अब हमको ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट करना है, यानी कि हमको कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन चाहिए। बाहर में गया ट्रांसफर फंक्शन, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन चाहिए। हाँ सर, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन कैसे लेके आएंगे? कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, one plus G S H S equals to zero. Routh Hurwitz लगाना है तो कैरेक्टरिस्टिक तो लगाना पड़ेगा। हाँ सर, निकालो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होगी। ठीक है, तो कैरेक्टरिस्टिक में इक्वेशन में क्या होगी, वन प्लस जी एस करोगे तो ये कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा S square plus three S plus two, ठीक है, plus K plus K one by S, K plus K one by S equals to zero. S वापस से मल्टीप्लाई होगा तो S cube plus three S square plus two S plus K S plus K one equal to zero. वापस से देखेंगे तो क्या हो जाएगा भाई, S cube plus three S square plus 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 plus, हाँ, plus S into two plus K. बहुत ही सिंपल सी इक्वेशन बन जाएगी गाइस, और के वन इक्वल टू जीरो। ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जिन बच्चों की बनी थी उन्होंने आंसर निकालने की सही तरीके की कोशिश करी थी। कुल मिला के यहीं तक का तो गेम था बेटा, इसके बाद तो फिर क्या करना है, राउथ हर्विट्ज अप्लाई करना है, तो अप्लाई कर देते हैं। अब राउथ हर्विट्ज जब अप्लाई करने जाऊंगा, राउथ हर्विट्ज जब अप्लाई करने जाऊंगा तो यहाँ पे अगेन तीन ऑर्डर की इक्वेशन बन रही है। हाँ, तो पहला वाला क्या बनेगा एस क्यूब, दूसरा वाला क्या बनेगा एस स्क्वायर, तीसरा वाला क्या बनेगा एस की पावर वन, चौथा वाला क्या बनेगा एस की पावर जीरो। तो यहाँ पे आप देखोगे वन थ्री टू प्लस के और के वन, तो बेटा ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा टू प्लस के और ये हो जाएगा आपका के वन और ये हो जाएगा आपका जीरो और ये भी आपका हो जाएगा जीरो। अब करना क्या है, आपको वापस राउथ वाली इक्वेशन बनानी है और इनको मल्टीप्लाई करना है। वापस राउथ वाली इक्वेशन बनानी है और इनको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो वापस राउथ वाली इक्वेशन बना के इनको मल्टीप्लाई करना है या नहीं? हाँ सर। तो सबसे पहले this into this minus this into this करना पड़ेगा। हाँ, तो ये मल्टीप्लाई कर दो जरा, कितना हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, है ना, ये हो जाएगा कितना three times of two plus K, two plus K minus K one minus K one divided by three, और ये इसका इसके साथ यहाँ जीरो जीरो हो जाएगा, इसको इसमें मल्टीप्लाई करोगे माइनस जीरो करोगे डिवाइड बाय करोगे तो के वन आ जाएगा, तो के वन जीरो और जीरो आ जाएगा। तो भैया ये आ गया अब आपका। अब सिस्टम को आपको बनाना था स्टेबल, तो भैया ये वाली और ये वाली क्वांटिटी दोनों क्या होनी चाहिए, जीरो से ज्यादा होनी चाहिए, तो बना देते हैं भैया। तो सबसे पहले तो के वन की वैल्यू हमेशा जीरो से ज्यादा होनी चाहिए, बहुत बढ़िया। तो के वन तो हमारा जीरो से ज्यादा निकल के आ गया, के वन तो हमारा क्या आ चुका है, जीरो से ज्यादा निकल के आ चुका है, इसमें कोई दोराहा नहीं सर, कोई दोराहा नहीं, इसमें कोई दोराहा नहीं, कोई दोराहा नहीं सर। इसकी वैल्यू को भी जीरो से ज्यादा बनाना है, तो इसकी वैल्यू को भी जीरो से ज्यादा बनाना है, तो थ्री इंटू कितना हो जाएगा टू प्लस के, तो थ्री इंटू टू प्लस के क्या हो जाएगा minus K one is equal to क्या हो जाएगा जीरो। अब यहाँ पर बेटा के वन की वैल्यू को जीरो से ज्यादा बनाना है, के वन बाय डिफॉल्ट आपका जीरो से ज्यादा है, तो यहाँ पर एक काम ये हम कर सकते हैं कि थ्री अपॉन टू प्लस के जो है वो हमारा ग्रेटर देन होना चाहिए के वन से, ग्रेटर देन किससे होना चाहिए, के वन से, ये हमारा होना चाहिए। तो अब ये रिलेशन आ गया, तो यहाँ से टू प्लस के कितना आ जाएगा, टू प्लस के हमारा जो है ग्रेटर देन हो जाएगा के वन बाय थ्री से, के वन बाय थ्री से ग्रेटर देन हो जाएगा। एक इक्वेशन हमारी ये निकल के आ गई। यही आ रहा था क्या? अरे यही आ रहा था क्या? यही आ रहा था? ये आया था किसी का? अब ऑप्शन देख लेते हैं यहां तक करने के बाद। तो ऑप्शन अंकल जी क्या बोलते हैं, ऑप्शन अंकल जी क्या बोल रहे हैं, ऑप्शन अंकल जी क्या बोल रहे हैं, ऑप्शन अंकल जी बोल रहे हैं, ये देखो ऑप्शन भी, भी यही तो बोल रहा है बेटा, वो क्या के वन ग्रेटर देन जीरो और ये टू को उधर ले जाओ, यानी कि two plus K greater than K one by three, तो two plus K greater than K one by three, यही तो हमने भी निकाला भैया, है ना, two plus three, two plus K greater than K one by three. इसमें क्या था रे ऐसा जो तुमसे नहीं बना ये?
इसमें ऐसी कौन सी चीज थी जो तुमसे नहीं बनी, मतलब क्या था ऐसा, तुम मेरे को बताओ तो, ऐसा, ऐसा क्या था इसमें जो नहीं बना? वही आया, क्या बात है नंदिता, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलिए तो चलिए फटाफट इस सेशन को बेटा लाइक करके एकदम 68 क्रॉस करेंगे, फिर चलते हैं अपन एक भन बनाते हुए क्वेश्चन की तरफ। जल्दी फास्ट, एक भन बनाते हुए क्वेश्चन की तरफ करते हैं। रीजनिंग बहुत अच्छी है आपकी। चलो, The open loop transfer function of a unity feedback system, the range of K for the system is stable. चलो ये वाला ट्राई करो। मेरा आज मेन मोटिव क्या है, आपको जेईई के हिसाब से आपका ये तीन ही टॉपिक होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको खत्म करवा दूंगा आज मैं। चलो जल्दी करो इसको करो। मेरा सोल्यूशन देख रहे थे, अबे मेरा नहीं क्वेश्चन का सोल्यूशन देख रहे थे। मेरा सोल्यूशन क्या है, मेरा सोल्यूशन है ही नहीं किसी के पास, क्वेश्चन का सोल्यूशन देख रहे थे। Open loop transfer function of a unity feedback system is, जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को, जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को फास्ट। मेरा सोल्यूशन देख रहे थे। The open loop transfer function के बारे में जल्दी बोलो, जल्दी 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 फास्ट। आपका सोल्यूशन किसी के पास नहीं है, ऐसा कैसे बोल सकते हैं आप? बोलने में क्या जाता है भैया, हैं? बोलने की आजादी है कि नहीं इस देश में? है? भारतीय संविधान मुझे बोलता है बोलने के लिए, तो बोलने में क्या दिक्कत है? हाँ, भारत का संविधान मुझे बोलता है, मैं बिल्कुल बोल सकता हूँ, आप बोल सकते हो। भारत का संविधान आपको इजाजत देता है, ये इस देश का, इस देश, इस प्यारे देश ने ये इजाजत दी है, हर इंसान को बोलने का अधिकार है, तो बोल सकते हैं बिल्कुल। जल्दी करो। फिर आ गए, मैं तो बस सीख रहा हूँ, पावर इलेक्ट्रॉनिक और कंट्रोल सिस्टम में कुछ नहीं आता है। सीखता जा बेटा प्रवीण, फिर देख तेरे को कंट्रोल कंट्रोल हो जाएगा। चलिए जल्दी करेंगे। The open loop transfer function of a unity feedback system is this, the range of K for which the system is stable. बेटा K की रेंज क्या होगी ताकि ये सिस्टम स्टेबल हो जाए, ठीक है। चलिए तो अगेन बेटा वही काम करना है अपने को, अगेन वही काम करना है अपने को, वन प्लस GSHS। तो ये वन प्लस GSHS करने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, S into S square plus S into S square plus S plus two, और मल्टीप्लाई में क्या करोगे बेटा, S प्लस थ्री और प्लस के इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। तो ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकल के आ गई। Am I right और wrong? Yes sir, you are absolutely right. अब इसको अंदर मल्टीप्लाई भी करना है अपने को, ठीक है, और मल्टी मल्टीप्लाई भी करना है अपने को अंदर। तो भैया अंदर मल्टीप्लाई भी करोगे तो s प्लस थ्री आ जाएगा और अंदर क्या हो जाएगा बाकी आपको पता ही है। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, s एस क्यूब हो जाएगा प्लस एस स्क्वायर हो जाएगा प्लस एस स्क्वायर होने के बाद ये क्या हो जाएगा, टू एस हो जाएगा और into S plus three, two S हो जाएगा और इंटू एस प्लस थ्री तो मार्केट में है ही, that is S plus three, और प्लस क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे के हो जाएगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये हमारा के हो जाएगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब वापस अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो एस की पावर फोर आ जाएगा प्लस एस की पावर क्यूब आ जाएगा प्लस टू एस स्क्वायर हो जाएगा प्लस थ्री एस क्यूब हो जाएगा प्लस आपका हो जाएगा हमारा थ्री एस क्यूब हो जाएगा प्लस थ्री एस स्क्वायर हो जाएगा प्लस थ्री टू जा सिक्स एस हो जाएगा प्लस कितना हो जाएगा गाइस सिक्स एस हो जाएगा plus k should become equals to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहां से ये आपका निकल के आया नहीं आया, यस सर। अब एस की पावर फोर ये हमारे पास है बेटा ऑलरेडी अवेलेबल, एस क्यूब और थ्री एस क्यूब कितना हो गया बेटा, फोर एस क्यूब हो गया, तीन और दो कितना हो गया, पांच एस स्क्वायर हो गया प्लस सिक्स एस हो गया और प्लस के हो गया इक्वल टू जीरो हो गया। तो कुल मिलाकर के भैया हमारे पास ये निकल के आ गया एस की power four plus four S cube plus five S square plus five six S plus k. अब यहां से वापस से राउथ हर्विट्स लगाना सीखना है, तो राउथ हर्विट्स जब यहां से हम लगाना सीखेंगे तो बेटा हमारा बढ़िया तरीके से आंसर आने वाला है, ठीक है। चलो तो एस की पावर फोर हमारा सबसे पहला राउथ है, देन एस की पावर क्यूब हो जाता है, देन एस की पावर टू हो जाता है, देन एस की पावर वन हो जाता है और देन एस की पावर जीरो हो जाता है। नाउ इसके अंदर जब हम वैल्यूज पुट करेंगे तो ये हो जाती है वन फोर, ये हो जाती है फाइव सिक्स, वन फोर के बाद हो जाती है फाइव सिक्स, देन हो जाती है के एंड देन हो जाती है जीरो। तो फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है, ट्वेंटी माइनस सिक्स होता है कितना, फोर्टीन, फोर्टीन डिवाइड बाय फोर यानी कि फोर्टीन डिवाइडेड बाय फोर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद four k minus zero by four यानी कि यहाँ पे के मिलता है और यहाँ पे जीरो मिलता है। देन बेटा इसके बाद इसको इसमें मल्टीप्लाई करा फोर्टीन बाय फोर यानी कि कितना होता है seven by two, seven by two into six कितना होता है, सेवन बाई टू इंटू सिक्स होता है सात ये इक्कीस, इक्कीस माइनस चार के, ठीक है, इक्कीस माइनस चार के डिवाइडेड बाय सेवन बाई टू और this into this into this into this, ठीक है सर। इसके बाद इसको इसमें मल्टीप्लाई करके माइनस इसमें मल्टीप्लाई करके ये किया तो वापस आया के जीरो जीरो। कुल मिलाकर के अब अगर हम यहाँ पे देखें तो बेटा हमारे पास ये सॉल्यूशन बन के आता है। नाउ जब ये सॉल्यूशन बन के आता है तो ये वाली क्वांटिटी स्टेबल सिस्टम होने के लिए पॉजिटिव होनी चाहिए और ये पॉजिटिव होनी चाहिए, यानी कि अगर हम बात करें तो 21 माइनस फोर के हमारा divided by seven by two should be greater than zero होना चाहिए और हमारा k should be greater than zero होना चाहिए। तो यहाँ से हमारा 21 शुड बी ग्रेटर देन होना चाहिए फोर के, यानी कि हमारा जो के होना चाहिए वो लेस देन होना चाहिए 21 बाय फोर। तो k की वैल्यू जीरो से ज्यादा होनी चाहिए लेकिन 21 बाय फोर से कम होनी चाहिए। तो k की वैल्यू जीरो से ज्यादा होनी चाहिए, 21 बाय फोर से कम होनी चाहिए। यस, आया देख, आया आया कि नहीं, समझे? डोमेस्टिक वायलेंस, डोमेस्टिक वायलेंस के पहले डोमेस्टिक भी तो होना चाहिए ना रे। डोमेस्टिक वायलेंस के पहले डोमेस्टिक भी तो होना चाहिए, तब तो वर्ड एग्जिस्ट करता है डोमेस्टिक वायलेंस। नहीं चलें आगे चलें क्या? यस सर।
चलिए लीव it. बहुत ही उम्दा क्वेश्चन, एकदम गगनचुंबी question. Second order control system is defined by the following differential equation. The damping ratio and natural frequency of the system is. इस सिस्टम का डैम्पिंग रेशियो नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होगा? जल्दी करें। डैम्पिंग रेशियो और नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होगा इस क्वेश्चन का? जल्दी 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 करो। A second order control system is defined as this, that is d square ct by dt square plus 8 dct by dt plus 16 ct plus 16 ut. The damping ratio and the natural frequency will be damping ratio, natural frequency of the system respectively. चलिए करो, do fast, do fast. Clear नहीं दिख रहा है, हैं? ये लो भैया क्लियर कर देते हैं, क्लियर नहीं दिखेगा तो क्लियर कर देते हैं, कौन सी बड़ी बात है इसमें। ये लीजिए, खुश। चल बेटा सीधा हो जा, सुबह सुबह गलत बात, संडे है, अच्छा चल ये लीजिए क्लियर कर दिया। बताइए इसका डैम्पिंग रेशियो और नेचुरल फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। ये डिफरेंशियल इक्वेशन आपके सामने, ये डिफरेंशियल इक्वेशन, ये डिफरेंशियल इक्वेशन है आपके सामने, जल्दी करो। तो भैया सबसे पहले इस डिफरेंशियल इक्वेशन को कन्वर्ट करना पड़ेगा चाचा किसमें, लाप्लास ट्रांसफॉर्म में। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्म में कन्वर्ट कर दें, क्या कर देते हैं, कैसे करते हैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म में कन्वर्ट, देखो जरा। तो हमारी डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है, जरा लिख दें, four d square C T by D T square, four d square C T by D T square, four d square C T by D T square. Then बात करें तो eight d C T by D T plus sixteen C T, eight d C T by D T plus sixteen C T, eight d C T by D T plus sixteen C T plus sixteen C T plus sixteen C T और सिक्सटीन सी टी के बाद सिक्सटीन यू टी। क्लियर हो गई? यस। अब देखो बेटा यहां पर एक चीज, यहां पर एक चीज देखो, यहां पर एक चीज देखो, यहां पर एक चीज क्या देखो। अब आपके पास ये डिफरेंशियल इक्वेशन का क्या है, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, ये क्या है, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, ये क्या है, नॉर्मल, ये क्या है, यूटी मतलब क्या होता है, इनपुट। तो सबसे पहले इसको लाप्लास में कन्वर्ट करो। जब सेकंड ऑर्डर को लाप्लास में कन्वर्ट करते हैं तो ये बन जाता है four S square times of C S.
प्लस बेटा ये वाला बन जाता है 8 times of S into C S plus 16 times of C S plus 16 time of input यानी कि यू ऑफ एस। ये हो गया भैया, हाँ सर। अब यहां से मैं सी एस को कॉमन कर लेता हूं, तो जब यहां से हम सी एस को कॉमन कर लेते हैं तो ये हो जाता है four S square plus eight S plus sixteen, common हो गया, हाँ sir, equal to sixteen into U of S हो गया, हाँ सर। तो बेटा यहां से अगर हमको मुझे C S upon U S, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसफर फंक्शन बोलते हैं, ये हमारा क्या होता है बेटा, ट्रांसफर फंक्शन होता है। कौन सा ट्रांसफर फंक्शन होता है, ये क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है। तो ये बेसिकली हमारा कितना निकल के आता है, ये निकल के आता है sixteen upon four S square plus eight S plus sixteen. आता है या नहीं आता? हाँ सर। बेटा थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक चीज सिखाई थी, अगर आपको याद हो तो, याद आ रही है? मैंने आपको सिखाया था बेटा कि आप लोगों को हमेशा जिंदगी में, है ना, ये सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम है, इसको कंपेयर करो standard second order control system से। तो एक standard second order control system क्या होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। Omega n square upon S square plus omega n square upon S square plus two del omega n S plus omega n square, ये हमारा बेटा सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम होता है। तो अब हमको इससे कंपेयर करना है इसको, ठीक है। तो सबसे पहले जब हम इसको इससे कंपेयर करेंगे तो सोलह बटा चार आठ सोलह है ना, तो इसको जब हम इससे कंपेयर करने जाएंगे तो सोलह डिवाइडेड बाय चार स्क्वायर प्लस आठ एस प्लस सोलह। तो अब हम क्या करने लग जाएंगे, डायरेक्टली ओमेगा एन की वैल्यू को फोर रख देंगे। ये हम सबसे बड़ी गलती करेंगे, याद रखना बेटा। जब आप इसको सेकंड ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम से कंपैरिजन करोगे तो एस स्क्वायर का कोफिशिएंट में कुछ भी नहीं आना चाहिए, एस स्क्वायर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो सबसे पहले बेटा इसमें से फोर को कॉमन लिया जाए, और जब इसमें से फोर को कॉमन लिया जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, सिक्सटीन अपॉन फोर को हम कॉमन ले लेंगे तो अंदर बचेगा S square plus two S plus four, ये हमारा बचेगा बेटा। तो फोर वन जा फोर हो जाएगा और फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा। अब ये हमारी एक्चुअल इक्वेशन बनेगी four upon S square plus two S plus four. ये गलती बच्चे पेपर में कर देते हैं। अब ये एग्जैक्ट स्टैंडर्ड इक्वेशन बन जाएगी इससे। तो अब आप यहां से जो चाहो वो निकाल सकते हो। सबसे पहले तो बेटा आपको ये वाली टर्म क्या प्रोवाइड करेगी आप सबको पता है, ये आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी देगी। तो ओमेगा एन स्क्वायर की वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, फोर। तो ओमेगा एन की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, टू। तो ओमेगा एन तो आ चुका हमारा two radians per second, natural frequency आ चुकी है। इसके बाद आप देखेंगे ये टर्म भी क्या है, टू, यानी कि टू डेल ओमेगा एन यानी कि two zeta one omega equals to two है। और तो यहाँ से बेटा जीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन टू। तो जीटा की वैल्यू हमारी कितनी आ चुकी है, वन अपॉन टू आ चुकी है। खल्लास, यानी कि point five and two is the correct answer मारने का रे समझे क्या?
समझे? चलिए, ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, leave it. The type one second order system, the first undershoot occurs at a time t. ये बहुत प्यारा सवाल है, जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को। फर्स्ट अंडरशूट कब अकर करता है? फर्स्ट अंडरशूट कब अकर करता है? क्या होता है ये, क्या नहीं होता है, ये सारी चीजें बताऊंगा। जितनों को पता है पहले वो बताएं। क्या हो गया? ऑप्शन चुन्नू मुन्नू जैसा दिख रहे हैं, आ जाओ इधर, बड़े कर दो भैया ऑप्शन को, ये दीजिए, ठीक है। चल जले सर, क्या होता है ये अंडरशूट, ओवरशूट, कैसा शूट, क्या शूट, फोटो शूट, कौन सा शूट है सर ये ये कौन सा शूट है सर? तो भैया होता क्या है हमारा, हमारा बेटा जो अंडर डैम्ड सिस्टम होता है, हमारा जो अंडर डैम्ड सिस्टम होता है उसका रिस्पॉन्स यानी कि उसका जो आउटपुट होता है वो ऐसा होता है। हमारा जो अंडर डैम्ड सिस्टम होता है उसका रिस्पॉन्स यानी कि उसका आउटपुट जो है वो ऐसा होता है, ठीक है। तो ये हमारा अंडर डैम्ड सिस्टम है जिसका रिस्पॉन्स और आउटपुट हमारा ऐसा है। तो हमारा अंडर डैम्ड सिस्टम का रिस्पॉन्स और आउटपुट हमारा बेटा इस तरीके का होता है। ये हमारा एक अंडर डैम्ड सिस्टम का रिस्पॉन्स और आउटपुट है। अब इसके अंदर भैया होता क्या है, ये होता है हमारा इनपुट जो भी है, है ना, ये हमारा इनपुट होता है। तो ये कहलाता है बेटा जो सबसे पहली बार पीक में पहुंचता है ना, इसको बोलते हैं पीक ओवरशूट। क्या बोलते हैं इसको? पीक ओवरशूट बोला जाता है, पीक ओवरशूट बोला जाता है, इसको बोलते हैं पीक ओवरशूट। तो यहां तक पहुंचने के लिए कुछ टाइम चाहिए होता है, उस टाइम को बोलते हैं टीपी, यानी कि उस टाइम को प्यार से बोलते हैं पीक टाइम। क्या बोलते हैं उसको प्यार से? Peak time. तो पहली बार में जब अपना आउटपुट जो होता है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंचता है तो ये जो डिस्टेंस होता है आउटपुट का, इसको बोलते हैं पीक ओवरशूट। और साथ ही साथ में जितना उसको समय लगता है उस समय को क्या बोलते हैं अपन लोग, उस समय को अपन लोग क्या बोलते हैं? Peak time. लेकिन सिमिलरली एक बार और वो यहाँ पे पहुंचता है, इसको बोलते हैं फर्स्ट अंडरशूट। क्या बोलते हैं? First undershoot.
तो कुल मिलाकर के अब ये बात आती है टाइम कितना लगेगा। तो पहले अंडरशूट में कितना टाइम लगेगा ये आपसे उसने पूछा है। तो ये पहला अंडरशूट में कितना टाइम लगेगा ये आपसे उसने पूछा है, है ना। ये टाइम उसने आपसे आज पूछा है कि पहले अंडरशूट में टाइम कितना लगेगा, ये आपने उसने आपसे पूछा है। तो कुछ मिला के कुछ नहीं, एक फॉर्मूला याद रख लो, दो कौड़ी का सवाल है, ठीक है। तो आज से याद रख लो पीक टाइम का फॉर्मूला क्या होता है। तो पीक टाइम का जो फॉर्मूला होता है उसको कैसे याद रखने का तरीका है वो भी बता देता हूँ। तो एक पीक टाइम का जो हमारा फॉर्मूला होता है वो बेसिकली होता है TP should become equals to N pi by omega D. ये हमारा फॉर्मूला होता है, इसको तोते की तरह दिमाग में छाप लो। अब यहाँ पर ये पाई बाय ओमेगा टी तो आएगा ही आएगा, लेकिन ये एन क्या बोलता है, एन मतलब होता है, जैसे कि एन मतलब होता है पहला आया, इसके लिए क्या लेना है बेटा, एन की वैल्यू वन, क्या लेना है, एन की वैल्यू वन, इसके लिए क्या लेना है, एन की वैल्यू टू। सिमिलरली इसके बाद ये वाले के लिए क्या लेना है, एन की वैल्यू थ्री। मतलब एन की वैल्यू जो है वो ओवरशूट और अंडरशूट को काउंट करके होती है, मतलब वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे एन की वैल्यू लेना है। तो भैया अंडरशूट के लिए जो टाइम निकल के आएगा वो क्या आ जाएगा, time for first undershoot two pi by omega T. Guys this is your undershoot. समझ में आया क्या पीक टाइम, पीक टाइम समझ में आया, क्लियर है, परफेक्टली क्लियर है बेटा, याद रखोगे जीवन में, भूलोगे तो नहीं इसको नहीं। तो ये ग्राफ याद आना चाहिए जिंदगी में, जब भी आप लोग करेंगे ये ग्राफ आपकी जिंदगी में आपको याद आना चाहिए, बस यही और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को करेंगे। एक unity negative feedback control system है जिसका जीएस दिया हुआ है, एचएस दिया है। क्लोज लूप सिस्टम स्टेबल कब होगा, क्लोज लूप सिस्टम स्टेबल कब होगा, एक क्लोज लूप सिस्टम स्टेबल कब होने वाला है, जल्दी बताएंगे। एक यूनिटी नेगेटिव फीडबैक सिस्टम है जिसका जीएस भी दिया है, एचएस भी दिया है, क्लोज लूप सिस्टम स्टेबल कब होगा, जल्दी करो। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहना भाई सभी बच्चे। आज समझ में आया ये एन क्या होता है, क्या बात है, कैसे, एक बार और, अरे एक बार और देख ले, एक बार और देख लो, एक बार और देख लो, ये देखो एक बार और देखो भाई, सुनो, ये रिस्पॉन्स जो दिख रहा है ये है अंडर डैम्प्ड सिस्टम का। तो ये एक बार ऊपर जाएगा फिर नीचे थोड़ा कम होगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे थोड़ा कम होगा, समझ में आया? हाँ, पहली बार जितना इसको समय लगेगा ऊपर जाने में उसको बोलते हैं पीक टाइम। क्या बोलते हैं उसको? पीक टाइम। क्योंकि सबसे मुझे बताओ पीक कहाँ मिल रहा है? पीक मिलेगा तो यहीं पर मिलेगा ना, और कहीं पीक मिल सकता है क्या? नहीं। जब ये नीचे जाएगा तो थोड़ा कम होगा ना, तो पीक यहाँ पे मिलता है, इसलिए इसको पीक टाइम बोलते हैं। लेकिन इसको पीक टाइम तो बोलते ही बोलते हैं, बट इसको साथ ही साथ में पीक ओवरशूट भी बोलते हैं या फर्स्ट ओवरशूट भी बोलते हैं। बट ये जो नीचे वाला है इसको क्या बोलोगे? फर्स्ट अंडरशूट, पहली बार नीचे आया। फिर ये वाला क्या है बेटा? सेकंड ओवरशूट। ये क्या है? Second undershoot, third overshoot, fourth undershoot, third undershoot, ऐसे ही बोलोगे ना।
लेकिन तो ये जो टाइम होता है ये कैसे बढ़ता है बेटा, ये n के मल्टीपल्स में बढ़ता है। जैसे कि आपको अगर ये वाला टाइम चाहिए पहले ओवरशूट का तो n की वैल्यू वन लीजिए, फिर उसके बाद एक दूसरा आया अंडरशूट तो n की वैल्यू टू ले लीजिए, फिर तीसरा आया तो n की वैल्यू थ्री ले लीजिए, फिर चौथा आया तो n की वैल्यू फोर ले लीजिए, ऐसे लेके चलना है। आ गया समझ में? तो ये पहला और ये दूसरा है, तो दूसरे वाले को, दूसरे शूट को पहला अंडरशूट बोलते हैं। अभी समझ में आएगा कि अभी भी नहीं आया ना, नहीं आया ना समझ में? हाँ, तो दो कैसे आया वही तो बताया, ये टीपी है ना, इसके लिए वन लेना है, तो टू किसके लिए लेना है, इसके लिए लेना है, एक और एक दो, तो दो के लिए दो ही लूंगा ना, एन की वैल्यू नहीं आया ना समझ में? एक बार और बताऊं, नहीं नहीं एक बार और बताऊं, बताऊं एक बार और बताऊं। मास्टर बताएगा ही बताएगा, क्यों बताएगा? क्योंकि मास्टर क्या है, मास्टर एक मजदूर है। चलो आ जाओ। Consider a unity negative feedback system GSHS, the closed loop system is stable for। ये क्लोज लूप सिस्टम हमारा कब स्टेबल होता है जल्दी बताएंगे। K की वैल्यू ग्रेटर देन 20, 15, ये K लिखा है, ये गलत से यहाँ पे 15 छप गया है, तो हमारे टाइपिस्ट साहब से गलती से ये 15 छप गया, K कर दो भैया, जय हो टाइपिंग साहब। चलिए ये लीजिए, जल्दी करो, जल्दी। आया किसी का आंसर? कोई आया? आने दो। चलिए तो भैया यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग बढ़िया तरीके से, यहाँ पे देख लेते हैं, ये जीएसएचएस है, close loop system is stable. तो बेटा ये सबसे पहले आपको क्या बनाना पड़ेगा, मैंने आपको पहले बताया राउथ हर्विट्स लगाते हैं। राउथ हर्विट्स लगाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, वन प्लस जीएसएचएस लगानी पड़ेगी। तो वन प्लस जीएसएचएस हमको इक्वल टू किसके करना पड़ेगा, जीरो के। तो भैया ये जी है और ये एस है, तो जी और एच है, तो one into K upon S into S plus one into S plus two हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? हाँ सर। तो one one plus K upon S into S plus one, one plus K upon S into S plus one, और S into S plus one के बाद क्या हो जाएगा, S plus two, S into S plus one के बाद क्या हो जाएगा बेटा, एस प्लस टू। तो S into S plus one के बाद क्या हो जाएगा, एस प्लस टू। जब ये निकल के आ जाएगा, जब ये निकल के आ जाएगा गाइस, तो यहां से आप लोग आराम से निकाल सकते हो एस, यहां से आप लोग आराम से निकाल सकते हो, क्लियर, यहां से आप आराम से निकाल सकते हो S square plus three S plus two, S square plus three S plus two plus K should become equals to zero. तो गाइस यहां से एस क्यूब आ जाएगा, थ्री एस स्क्वायर आ जाएगा, टू एस आ जाएगा, और साथ ही साथ में टू होगा क्या, हाँ वन टू जा टू होता है, टू टू टू, हाँ प्लस के आ जाएगा, इक्वल टू जीरो आ जाएगा। तो दो कोड़ी की कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन रही है अगर दिख रहा हो तो, दो कोड़ी का कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन रहा है दिख रहा हो तो, तो आराम से इसको दो कोड़ी के राउथ हर्विट्स में डाल दो, तो दो कोड़ी के राउथ हर्विट्स के सॉल्यूशन में डाल दो, S cube, S square, S की पावर वन और एस की पावर जीरो, इनके अंदर वैल्यूज पुट अप करना चालू करो। ये वन थ्री टू के है तो ये वन हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये के हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, जीरो, तीन दूनी छह माइनस के बाई तीन, छह माइनस के बाई तीन हो जाएगा, तीन दूनी छह जब फटा था फटा, तीन टिकर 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 जीरो जीरो, यानी कि भैया के की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए और के की वैल्यू क्या होनी चाहिए, है ना, और सिक्स बड़ा होना चाहिए किससे, के से, और के हमारा लेस देन सिक्स भी होना चाहिए, यानी कि के की वैल्यू जीरो से लेकर सिक्स होनी चाहिए। समझे क्या? यस सर, समझ में आया? क्लियर? चल आ जाइए। Unit step response of the first order with transfer function. तो बेटा ये हमारा फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम होता है, इसका ट्रांसफर फंक्शन नहीं, इसका यूनिट स्टेप रिस्पांस कितना होगा। यूनिट स्टेप रिस्पांस मतलब ये होता है कि इस ट्रांसफर फंक्शन के अंदर आप अगर मान लीजिए, अगर ये हमारा ट्रांसफर फंक्शन है और अगर आप मान लीजिए इसके अंदर यूनिट इनपुट देते हो, यूनिट स्टेप इनपुट देते हो ना यू ऑफ टी, तो वो आपसे पूछा है इसका सी ऑफ टी कितना होगा। यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स का मतलब क्या होता है कि अगर आप यूनिट स्टेप इनपुट में देते हो तो इसका आउटपुट यानी कि यूनिट स्टेप आउटपुट कितना निकल के आएगा। जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को, जल्दी, और सेशन को गाइस लाइक करते रहेंगे, 80 क्रॉस करेंगे, जल्दी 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 80 क्रॉस करेंगे फास्ट। दीपेश भाई को समझ में नहीं आया, दीपेश भाई बिल्कुल बताता हूं मैं आप लोग, आपको एक मिनट जरा देख लो इधर, लास्ट में कुछ नहीं किया बेटा। ये वाली इक्वेशन समझ में आई तेरे को? देख तीन इंटू दो कितना होता है छह, छह माइनस एक बटा दो, एक, एक बाई एक इंटू के कितना होता है छह माइनस के डिवाइड बाई ये तीन कर दिया। फिर उसके बाद देख ये वाली इक्वेशन बन गई, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करके माइनस इसको करा तो ये तो जीरो हो गया, ये तो जीरो हो गया, तो इसको इसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड बाय इसको करा तो क्या हो गया। अब तेरा ये और ये पॉजिटिव होना चाहिए स्टेबिलिटी के लिए। ये पॉजिटिव कब होगा, जब तेरा छह बड़ा होगा के से, यानी कि के छोटा होगा के से, छह से। चलिए ये करेंगे तो यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स करेंगे फटाफट जल्दी से बेटा, कितना आता है यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स करेंगे जल्दी। के नेगेटिव नहीं आ रहा बेटा, के नेगेटिव नहीं आएगा, के पॉजिटिव रहेगा। के जीरो से बड़ा है, छह से कम है, यानी कि जीरो से सिक्स के बीच में, नेगेटिव नहीं। तो बेटा यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम का होता है वो बेसिकली कैसे निकालते हैं, सही बताऊं तो आपको मैं निकालने का तरीका बताता हूं। तो इसके लिए हमको मैथमेटिक्स का एक टॉपिक देखना होता है जिसको बोलते हैं पार्शियल फ्रैक्शन, बट वो आपको अभी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे आपको बताता हूं।
ये हमारा बेटा जी ऑफ एस है, ये हमको आउटपुट निकालना है सी ऑफ एस, और ये हमारा इनपुट है आर ऑफ एस। क्लियर हो गई ये बात? Yes sir. अब यहां पर करना क्या है हमको, यहां पर करना क्या है हमको बेटा, यहां पे करना ये हमको कि हमको C of S upon R of S, ठीक है, ये हमारा जो होता है बेसिकली वो होता है हमारा जी ऑफ एस। तो बेटा सी ऑफ एस यानी कि क्या होता है, रिस्पॉन्स। तो ये क्या होना चाहिए हमारा R of S into G of S. अब आर ऑफ एस क्या होगा बेटा, यूनिट स्टेप फंक्शन का Laplace transform. R step R of S क्या होगा, यूनिट स्टेप का लाप्लास ट्रांसफॉर्म। और जब यूनिट स्टेप का लाप्लास ट्रांसफॉर्म की बात करोगे तो ये आना चाहिए वन अपॉन एस इंटू बेटा जी ऑफ एस क्या हो जाएगा, वन अपॉन एस प्लस है ना one upon one plus S tau, one upon one plus S tau, यही निकल के आ जाएगा, ये नहीं निकल के आ जाएगा? हाँ सर ये निकल के आ जाएगा। One upon one plus S tau आएगा या नहीं आएगा? हाँ सर ये निकल के आ जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि भैया अगर आउटपुट फंक्शन हमको बनाना है तो आउटपुट फंक्शन जो हमारा बन के आ जाएगा वो आ जाएगा वन अपॉन, आउटपुट फंक्शन जो हमारा बन के आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा one upon one upon S into one plus S tau. अब इसका इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म जो निकालते हो वो पार्शियल फ्रैक्शन से निकल के आता है, और वो बेसिकली हमारा कितना निकल के आता है, वो हमारा बेसिकली निकल के आता है वन इंटू ई की power minus T by tau, one into E की पावर माइनस टी बाय टाउ। ये हमारा इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकल के आता है, और यही उसने आपसे पूछा था, ठीक है, यही उसने आपसे पूछा था। सर rrb je की वैकेंसी कब आएगी? आएगी बेटा, आएगी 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 आएगी। चलिए चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। The unity feedback system shown in the figure is characterized by GS. The output time response will have damping factor del and natural frequency omega n respectively. तो कुल मिला के आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकालनी है और डेल की वैल्यू निकालनी है, और ये आपका बेसिकली क्या दिया हुआ है, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। तो ये आपका बेटा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है जीएस, एचएस की वैल्यू यहाँ पर वन है, आपको आपको कैलकुलेट करना है यहाँ पे बढ़िया तरीके से क्या, नेचुरल फ्रीक्वेंसी और डैम्पिंग फैक्टर, ये दो चीज आपको कैलकुलेट करनी है, फटाफट कैलकुलेट करो, ये दो चीज आपको कैलकुलेट करनी है, फटाफट कैलकुलेट करने का है ना रे, जल्दी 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 करो, जल्दी जल्दी। गुड मॉर्निंग भगवान जी, भाई सही नाम है तेरा भी यार, है नाम ही भगवान जी है, बड़ा अच्छा लगा मेरे को, मतलब कि मैं सोचा कि ऐसा भी कोई नाम रख सकता है क्या, सही है यार, thank you बोलना मम्मी पापा को, नाम ही मेरा भगवान जी है, बाहर में जाए दुनिया मेरा नाम ही भगवान, खत्म है।
चलो आ गए बच्चों के आंसर। चलिए let's try it, one upon s plus one का होल स्क्वायर। ज्यादा मजे ले लेता हूं कह रहे मैं तुम लोगों के, ऐसा लगता है कि तुम लोगों को कोई ऐसा बच्चा है जिसको कभी बुरा लगा हो मैं मजे ले लेता हूं तुम लोगों के? तो ऐसा कोई बच्चा है जिसको बुरा लगा हो मैं कभी तुम लोग की मजे ले लेता हूं? तो ऐसा कोई है क्या बेटा बच्चा कोई? टीपीएससी का फॉर्म शिवम बेटा टीपीएससी में एलिजिबल हो तो भर देना, नहीं एलिजिबल तो मत भरना, खत्म। ऐसा कोई बच्चा है कि जिसको बुरा लगा हो मेरी कोई बात का? कोई बात नहीं लगे तो फिर क्या कर सकते हैं, मतलब अपन कुछ कर सकते हैं क्या? कोई बात नहीं लगने उससे क्या हो जाएगा, उससे क्या कर लें बताओ आप? हैं? मूर्ति बन जाऊं? चलिए ये आपको बेटा देखा, ये आपका सिस्टम है और यहां पर आपके सिस्टम के अंदर आपको पास जी ऑफ एस अवेलेबल है। <coughs> आपके सिस्टम के पास जी ऑफ एस अवेलेबल है और जी ऑफ एस जो होता है हमारा one upon S plus one का होल स्क्वायर होता है। जी ऑफ एस जो होता है बेटा हमारा वो one upon S plus one का होल स्क्वायर होता है, one upon S plus one का होल स्क्वायर होता है। ये एक्चुअल में बेटा जी ऑफ एस है आपका, ये एक्चुअल में आपका क्या है बेटा जी ऑफ एस, ये आपका एक्चुअल में क्या है जी ऑफ एस। जब ये आपका एक्चुअल में जी ऑफ एस है, जब ये आपका एक्चुअल में जी ऑफ एस है तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या बनेगी? कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनेगी one plus G S H S, one plus G S H S equal to zero. तो जब इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा वन प्लस जी, जी यानी कि हो जाएगा वन अपॉन एस प्लस वन का whole square, whole square into H of S, H of S होता है वन, तो ये क्या हो जाएगा बेटा एस प्लस वन का whole square, S plus one का होल स्क्वायर प्लस वन, यही लिखा था ना और कुछ भी लिखा था भाई, है यही था। चलो तो वह ये हो जाएगा वन प्लस डिशुक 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 डिश, ये हो जाएगा। चलो तो भैया S square plus two S plus one और वन कितना हो गया टू, ये हो गया भैया। अब यहां से निकाल लो तुमको जो निकालना था। तो सबसे पहले तो तुम्हारा नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकल के आएगी, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हो गई ना, इसको कंपैरिजन मारा हुआ किससे, S square plus two del omega N S plus omega N S square से कंपैरिजन मार दो। जब इसको कंपैरिजन मार दोगे, जब इसको कंपैरिजन मार दोगे तो ये बेसिकली कितना निकलेगा ओमेगा एन स्क्वायर और two del omega N S, है ना। तो जब ये निकल के आ जाएगा तो ये ओमेगा एन स्क्वायर आ जाएगा और ओमेगा एन स्क्वायर आ जाएगा तो हमारा टू हो जाएगा, और ये अगर हमारा two del omega N S आ जाएगा, टू डेल हमारा ओमेगा एन एस आ जाएगा तो हमारा टू डेल ओमेगा एन, या अगर हमारा आ जाएगा तो ये भी टू हो जाएगा। क्या बात कर रहे हो सर? तो मास्टर जी यहाँ से ओमेगा एन की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, तो ओमेगा एन की वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन रूट टू, ओमेगा एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन रूट टू, और यहां से अगर हमको डेल की वैल्यू निकालनी है तो ये आ जाएगा two upon two times of one upon root two, ये आ जाएगा। इससे इसको कैंसिल मारेंगे तो ये आ जाएगा पॉइंट है, क्या हो गया भाई, कर रहा हूं कर रहा हूं सही, मेरे को मालूम है तुम लोग बोलोगे कि सर आपने गलत लिख दिया, मेरे को पता है ना, तुम्हारी आंख जो है बाज की आंख से भी तेज हो गई आजकल। चलो रूट टू हो गया है, है? चलो आजा बेटा रूट टू, तो पॉइंट सेवन जीरो सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ओमेगा एन की वैल्यू आ गई रूट टू और इसकी वैल्यू आ गई point seven zero seven. Clear clear? Yes sir. चलिए क्या हो गया, अरे कहां भाग रहा है इधर, हाँ point seven zero seven root two आ गया, बहुत। चलिए, अरे नहीं भाई इसको हटाते हैं, ये नहीं ना ना, not level good, not good level, not good level, not good level, not good level, not good level. हाँ इस क्वेश्चन को करोगे भैया ये बताना ये कैसा सिस्टम है, एब्सोल्यूट स्टेबल है, अनस्टेबल है, मार्जिनल स्टेबल है या क्रिटिकली स्टेबल सिस्टम है? ये किस तरीके का सिस्टम है भाई, जल्दी बताओ ये किस तरीके का सिस्टम है, ये आपको बताना है किस तरीके का सिस्टम है, ये किस तरीके का सिस्टम है, ये सिस्टम किस तरीके का है, जल्दी बोलो, ये सिस्टम किस तरीके का है, जल्दी बोलो, किस तरीके का ये सिस्टम है, जल्दी बोलेंगे किस तरीके का ये सिस्टम है। तो बेटा अगर किसी भी सिस्टम का एनवेलप राइजिंग करने लग जाए, एनवेलप राइजिंग करने लग जाए, किसी भी सिस्टम का एनवेलप राइजिंग करने लग जाए, तो ऐसे सिस्टम को क्या बोलते हैं, अनस्टेबल सिस्टम। ऐसे सिस्टम को क्या बोलते हैं, अनस्टेबल सिस्टम। ऐसे सिस्टम को क्या बोलते हैं, अनस्टेबल सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अनस्टेबल सिस्टम, ध्यान रखिएगा। Next, the open loop DC gain of unity feedback system with close loop transfer function is this. बेटा क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन आपको दिया, ओपन लूप डीसी गेन कितना होगा जल्दी से कैलकुलेट करें। तो क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन है S plus four divided by S plus four बेटा divided by S square plus seven S plus thirteen. तो यहाँ पे आपको बताना है बेटा कि इसका ये आपके पास डीसी लूप गेन दिया है, आपको बताना है क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है और आपको बताना ओपन लूप डीसी गेन क्या होगा। तो ओपन लूप डीसी गेन जल्दी से बताएंगे। और ये हमारा कैसा है बेटा, ये ये हमको क्या दिया हुआ है, close loop transfer function, close loop transfer function दिया है ये, तो GS upon one plus GS दिया है। आप बोलोगे एचएस भी तो आएगा, अरे एचएस यूनिटी फीडबैक है ना, तो नेगेटिव होकर के वन हो गया ना। हाँ करो, ये क्वेश्चन रहता है तोते, अरे ओ तोते, मजा नहीं आ रहा ना अब, मजा मुन्ना भैया जीवन में बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा ना जीवन में। अब कुछ मत कर, एक पत्थर उठा दीवार पे मार सामने वाले घर पे, एकदम चार बार मारना, वापस उठा के लाना, फिर मारना, फिर पूछे क्या करना, क्या कर रहे हो, बोलना कुछ नहीं, मजा नहीं आ रहा जीवन में। फिर देख तेरे जीवन में जो मजा आएगा उसकी अलग ही बात हो जाएगी, फिर देख तेरे जीवन में जो मजा आएगा। चलिए तो भैया ये क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन है, तो यहां से ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन निकालिए, यानी कि जीएस की वैल्यू निकालिए। जीएस की वैल्यू जब यहां से निकालने जाओगे तो ये क्या हो जाएगी, जीएस की value S plus four into one plus G, S plus four into one plus G, S plus four into one plus G equal to क्या हो जाएगा, G into G into S square plus seven S plus thirteen, G into S square plus seven S plus thirteen. बेटा ओपन लूप डीसी गेन कैसे निकालते हैं जरा बता देता हूं। ओपन लूप डीसी गेन निकालने के लिए पहले तो ओपन लूप का पता होना चाहिए, तो यहाँ से जी की वैल्यू जो निकल के आएगी वो क्या निकल के आएगी जरा देखना। तो यहाँ से जी की वैल्यू निकल के आ जाएगी S plus four into S plus four into S plus four into G, यानी कि ये भी हो जाएगा S plus four equal to कितना हो जाएगा गाइस, तो इक्वल टू हो जाएगा ये G times of S square plus seven S plus thirteen, S square plus seven S plus thirteen. Yes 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 yes, one डिशुम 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 डिश। चल तो ये आ जाएगा कितना भैया, S plus four equal to G into S square, seven S में से एस गया तो कितना सिक्स एस बचने का, थर्टीन में से फोर गया तो कितना बचने का, नाइन बचने का, कितना बचने का, नाइन बचने का। तो यहां से ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन क्या निकल के आया, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन निकल के आया एस प्लस फोर, बहुत बढ़िया, divided by S square plus six S plus nine. तो ये हमारा निकल के आया क्या, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। ये हमारा क्या निकल के आया, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। अब यहां से क्या करना था, डीसी गेन निकालना था। तो जब तुमको डीसी गेन निकालना हो तो आज से याद रखना जीवन में गलती क्या नहीं करना, जब भी तुमको डीसी गेन निकालना हो, for DC gain, for DC gain, अगर हमको डीसी गेन कैलकुलेट करना होता है तो याद रखना बेटा हमेशा एस की जगह क्या पुट कर देना होता है, जे ओमेगा। एस की जगह क्या पुट कर दो, जे ओमेगा, और वर्ड लिख दिया डीसी, तो चाचा यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू को क्या कर देना है, जीरो। एस की जगह जे ओमेगा और omega equal to zero put करना है, तो पहले एस की जगह जे ओमेगा पुट करेंगे तो कितना निकल के आ जाएगा, तो एस की जगह जे ओमेगा पुट करेंगे तो ये आ जाएगा J omega plus four divided by ये आ जाएगा कितना भाई, जे ओमेगा का स्क्वायर सिक्स जे ओमेगा और नाइन। तो बेटा जे ओमेगा का whole square plus six J omega, six J omega plus nine आ जाएगा, एक प्लस नाइन आ जाएगा, प्लस नाइन आ जाएगा, प्लस नाइन आ जाएगा। डिशुम डिशुम।
ढिशुम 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 ढिशुम। चलिए तो यहां से आ जाएगा हमारा जी की वैल्यू, हमको जब निकालनी होगी तो जी की वैल्यू हमारी कितनी निकल के आ जाएगी, under root of four square plus omega square divided by, ये नीचे वाला देखो रे कितना आ जाएगा, नाइन माइनस ओमेगा स्क्वायर का होल स्क्वायर प्लस सिक्स ओमेगा का होल स्क्वायर का अंडर रूट, उसमें ओमेगा मल्टीप्लाई करने का, ओमेगा जीरो पुट करने का, ओमेगा जीरो मारा तो ऊपर चार आया, नीचे ओमेगा जीरो मारा तो नीचे नौ आया, तो चार बटा नौ सही आंसर आया। Correct answer is four by nine. समझे क्या? नहीं समझ में आया रे? हाँ नहीं समझ में आया सर स्टार्टिंग में, ठीक। आ, क्या नाम है मनीषा जी को स्टार्टिंग में समझ में नहीं। मनीषा जी देखो स्टार्टिंग में करा क्या अपन ने, क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन जो होता है वो ये होता है, ठीक, लेकिन इसमें साथ में जी के बगल में एच भी आता है। सामने वाले ने लिख दिया यूनिटी नेगेटिव फीडबैक, तो एच की वैल्यू क्या हो गई वन, तो वन को किसी में भी मल्टीप्लाई करोगे तो कोई मतलब है क्या, नहीं, तो ये हो गया। अब यहां से अपने को क्या निकालना है, ओपन लूप डीसी गेन। क्या निकालना है, ओपन लूप डीसी गेन। कहां लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है। तो ओपन लूप डीसी गेन निकालने के लिए पहले अपने को क्या निकालना पड़ेगा, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन। पहले अपने को क्या निकालना पड़ेगा, open loop transfer function. Open loop transfer function जब अपने को निकालना पड़ेगा तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन अपन कैसे निकालेंगे, तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन को अपन को निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, जी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ये इक्वल टू ये दिया हुआ है, तो यहां से जी निकल के आ सकता है क्या, हाँ, तो ये देखिए अपन ने जी निकाल दिया क्रॉस मल्टीप्लाई करके। अब जब जी निकल के आ गया तो डीसी गेन निकालने का जो तरीका होता है, खास करके ओपन लूप डीसी गेन ये निकालने का जो तरीका होता है उसमें एस की वैल्यू को रख दो जे ओमेगा, तो ये अपन ने यहाँ पुट कर दिया एस की वैल्यू को जे ओमेगा। उसके बाद ओमेगा इक्वल टू क्या रख दो जीरो, तो ओमेगा इक्वल टू जीरो भी रख दिया। तो हमारा जो डीसी गेन निकल के आया वो कितना निकल के आया, फोर बाय नाइन। तो हमारा जो डीसी गेन निकल के आया वो कितना निकल के आया, फोर बाय नाइन। क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई बात, क्लियर।
लास्ट में रूट क्यों किया? लास्ट में रूट इसलिए किया कि जब भी गेन निकालते हैं तो गेन बेसिकली एक मैग्नीट्यूड होता है। जब भी गेन निकालते हैं किसी चीज का तो वो बाय डिफॉल्ट मैग्नीट्यूड होता है। जैसे आप कभी ऑपरेशनल एम्पलीफायर भी पढ़ते हो तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर में भी बेटा जब गेन निकालते हैं ना तो मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग क्या करते हैं, हम जब भी गेन वगैरह हम निकालते हैं, जैसे ये हमारा आउटपुट हो गया, ये हमारा इनपुट हो गया, है ना, तो हम गेन वगैरह निकालते हैं तो हम लोग क्या करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम उसको एज अ, मतलब उसका मैग्नीट्यूड या मैग्नीट्यूड लेने का काम करते हैं, है ना। तो गेन की बात ही अपने आप में अलग है। गेन बेसिकली, है ना, गेन बेसिकली पॉजिटिव नेगेटिव से मतलब नहीं होता, गेन बेसिकली मैग्नीट्यूड होता है। अब अपने आप में ये कॉम्प्लेक्स नंबर है तो you have to take a magnitude, तो ऊपर भी मैग्नीट्यूड नीचे भी मैग्नीट्यूड। अब मैग्नीट्यूड कैसा आया तो इधर देखो जे ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, जो ओमेगा स्क्वायर, तो 9 माइनस ओमेगा स्क्वायर रियल पार्ट बन गया, 6 ओमेगा इमेजिनरी पार्ट बन गया, इसलिए 9 माइनस ओमेगा का स्क्वायर का होल स्क्वायर 6 ओमेगा का होल स्क्वायर। अभी समझ में आया मॉड्यूलस क्यों लिया? नहीं, अब कुछ बच्चे ये सोचते होंगे बात तो एक ही है, तो जीवन में बात तो एक ही है, समोसे के ऊपर चटनी डाल के खाओ चाहे चटनी में समोसा डाल के खाओ, बात तो एक ही है। तो फिर साला पागल है दुनिया जो समोसे के ऊपर चटनी डाल के खाती है। दाल में रोटी डुबा के खा लो या रोटी को दाल के ऊपर डाल के खा लो, जाएगा पेट में वही। तो दुनिया पागल है जो दाल सामने रखती है रोटी डुबाती है। तो बात तो एक ही है सब जगह से। तो जब सब जगह से बात एक ही तो फिर क्या करें? तो भैया जो तरीका है गणित के विशेषज्ञों ने बताया कि जब गेन जैसी चीज को मैग्नीट्यूड में निकालते हैं, भले ही बिना मैग्नीट्यूड के भी आंसर सेम आ जाए, तो तरीका तो अपनाना पड़ेगा ना। नहीं समझ में आता है, तरीका तो अपनाना पड़ेगा ना, तरीका तो अपनाना पड़ेगा ना, उनकी इज्जत तो रखनी पड़ेगी ना, गेन की डेफिनेशन तो याद रखनी पड़ेगी ना। हाँ भाई चल ठीक है, मान लिया समोसा चटनी पे डाल, चटनी समोसे पे डाल, सब एक ही बात है, लेकिन भाई कम से कम तरीका तो याद है ना कि हाँ भाई समोसा लेके फिर चटनी डाल दी है। तो बात तो एक ही रहती है सब जगह से, है, बात तो एक ही रहती है सब जगह से, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, तरीका जो है उसको मेंटेन करना है बस, ठीक है। चलिए काम वो करो दुनिया में कोई बुरा ना मान जाए। अब तुमने गेन निकाल दिया बिना मैग्नीट्यूड के, गेन बुरा मान जाएगा तुम्हारा, बोलेगा क्यों ऐसे कैसे निकाल दिया, हर जगह तो तुम मेरा मैग्नीट्यूड लेते हो, यहाँ क्यों नहीं ले रहे हो? तो कोई चीज बुरी नहीं माने इसलिए अपन ऐसा करते। चलिए बहुत प्यारा सवाल है ये। Consider the following Laplace transform of certain signal for which of the following final value theorem is uh, नहीं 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 leave it leave it leave it.
Good one. Find the initial and final value of h of t. Initial और फाइनल वैल्यू निकालनी h of t की, अगर h of s इतना दिया हुआ है तो भैया आपके सामने एक फंक्शन है टाइम डोमेन में, एक फंक्शन है आपके पास टाइम डोमेन में, जब इसका मैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकाल देता हूं तो ये बन जाता है h of s। और आज इसके सामने आपको h of s के बारे में बता के रखा हुआ है, आज आपको इसमें h of s के बारे में बता के रखा है कि भाई h of s है क्या। तो यहाँ पे आपको h of s के बारे में बताया है कि h of s क्या चीज है। तो h of s is nothing but that is called 2s plus 2.5, that is 2s plus 2.5 divided by s plus 0.5। तो यहाँ पे आपको h of s के बारे में दिया हुआ है बेटा, तो आपको यहाँ पे बताना है इसका इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू क्या होगी। आपको h of s के बारे में बताना है इसकी इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू क्या होगी, है ना। तो h of s के बारे में बताइए इनिशियल और फाइनल वैल्यू क्या होगी। जल्दी। शिवानी गुप्ता सर एमपीईबी में कॉन्ट्रैक्ट पर जेई हूं, तो क्या एमपीपीएससी एई के लिए मेरा एक्सपीरियंस सही है? आ, शिवानी यस, बट इंपॉर्टेंट ये शिवानी कि एमपी एमपीपीएससी एई में जिस डिपार्टमेंट में पोस्ट आई है वो चीफ इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टोरेट है, और चीफ इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टोरेट ने ये बोला है कि हमें जो एक्सपीरियंस चाहिए वो ऐसा चाहिए कि आप 500 किलोवाट की मोटर्स के साथ के आसपास आपने काम किया हो। तो आप पहले मुझे बताइए एमपीईबी में जो आपका वर्क है एज अ जेई लेवल पे कॉन्ट्रैक्ट पे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि जो आपका एक्सपीरियंस है वो किस फील्ड में है। मतलब आप अगर वहां पे डिस्ट्रीब्यूशन में है तो नो डाउट क्या आप ट्रांसफार्मर के सबस्टेशन वाले सेगमेंट में हैं, है ना, तो अप्लाई करिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं आपने वो वाला काम नहीं किया, कुछ और वर्क किया शायद परचेसिंग से लेकर के सेल्स से लेकर के, तो फिर आप मत करिए, ठीक है। बाकी बाकी हो अप्लाई अप्लाई करो, कोई दिक्कत नहीं, बाकी हो आप अप्लाई करो, ये बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतना ज्यादा लोड नहीं, आप अप्लाई करिए। क्योंकि क्या होता है ना, नोटिफिकेशन में ढंग से लिखते नहीं है, सही बताऊं तो, है ना, कुछ भी ऊट पटांग लिख देते हैं, दो दो अक्षर का लिख देते हैं बस, तो उसमें आदमी कंफ्यूजन में रहता है। तो इसलिए आप अप्लाई करो, कंफ्यूजन बात की बाद में दूर बाद बाद में समझा जाएगा। फील्ड में ना आज अप्लाई करो, ए एम आर सेल में अप्लाई करो आप, तो ये लोग क्या ढंग से लिखते हैं नहीं, अब इस चक्कर में क्या होता है आधी जनता भर नहीं पाती है, तो आप तो अप्लाई करो, कोई दिक्कत नहीं है, बात की बाद में समझा जाएगा। बाद में क्या पता आ, मतलब आपका मार्क्स आए और पता चला आप ही अकेले हो वहां पर, उन्होंने बोला चलो रखो यार खत्म करो, ऐसा भी हो जाता है। तो इसलिए आप तो अप्लाई करो, अप्लाई करो। चलेगा, इस क्वेश्चन को करेंगे, करिए शिवानी अप्लाई करिए। चलिए तो बेटा यहाँ पे देखेंगे एच ऑफ टी जो है हमारा, ये बेसिकली क्या करता है, H of H of S develop करता है by using the Laplace transform. Now आपको इनिशियल और फाइनल वैल्यू थ्योरम बताना है। सर ये इनिशियल और फाइनल वैल्यू थ्योरम क्या होती है जरा बताइए। तो बेटा इनिशियल और फाइनल वैल्यू थ्योरम ये बोलती है कि अगर आपको पास, अगर आपको H of t की वैल्यू निकालनी है जीरो पे, अगर आपको h of t की वैल्यू t इक्वल टू जीरो पे निकालनी है, t इक्वल टू जीरो पे आपको h of t की वैल्यू निकालनी है, t इक्वल टू जीरो पे अगर आपको h of t की वैल्यू निकालनी है, इसको बोलते हैं इनिशियल वैल्यू थ्योरम। तो आप एक काम करो, h of t पता है क्या है आपको? अरे भैया क्वेश्चन के अंदर तेरे को h of t पता है क्या? नहीं पता ना तेरे को, तो h of s पता है ना। तो तू क्या कर, इसको, इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, s into S H of S के बराबर होती है, h into S of S के बराबर होती है, और उसमें आप जीरो पुट कर दो। इसको बोलते हैं लाला इनिशियल वैल्यू थ्योरम। क्या बोलते हैं इसको? Initial value theorem. लेकिन मान लो अगर कल को आपको h of t infinity पे पता करना हो, h of t आपको पता करना हो भाई कब, इंफिनिटी पे, यानी कि h of t की फाइनल वैल्यू आपको पता करनी हो, h of t की फाइनल वैल्यू आपको पता करनी हो, और अगर आपको h of t की फाइनल वैल्यू पता करनी हो तो आप कैसे करोगे? तो h of t की फाइनल वैल्यू अगर आपको पता करनी हो तो वो हो जाती है s into h of s, but इसमें अंदर s की वैल्यू को क्या रखना पड़ेगा आपको, जीरो। इसको बोलते हैं फाइनल वैल्यू। इसको क्या बोलते हैं? फाइनल वैल्यू बोलते हैं। तो ये हो जाती है बेटा हमारी फाइनल वैल्यू थ्योरम। ये हमारी हो जाती है final value theorem, final value theorem, final value theorem, final value theorem ये हमारा हो जाता है। आज अब आपको ये वैल्यू और ये वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो आपको ये करना पड़ेगा। हाँ चलो करते हैं। तो एक बार t इक्वल टू जीरो रखेंगे इसमें, एक बार t इक्वल टू फलाना रखेंगे, two s plus two point five s plus point five man, two s plus two point five s plus point five, two s plus two point five s plus point five s plus point five. चलो तो भैया यहाँ से अपन एक काम करते हैं, यहाँ से टेन टेन कर लेते हैं। यहाँ से सबसे पहले तो ये एच ऑफ एस है ना, तो यहाँ से टेन करा है ना, तो ये कितना हो जाएगा five by two, five by two हो जाएगा है ना, और इधर भी इधर कितना हो जाएगा फाइव बाई टू, तो ये हो जाएगा two s plus five by two, और ये कितना हो जाएगा भैया s plus one by two. तो ये यहाँ से कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा four s plus five divided by two s plus one. ये हमारा निकल के आ जाएगा एच ऑफ एस। जब ये हमारा एच ऑफ एस निकल के आ जाएगा, तो ये हमारा एच ऑफ एस जब निकल के आ जाएगा तो हमको करना क्या है इसमें, <clears throat> s into h of s करना है। जब हम s into h of s करने जाएंगे तो ये बेसिकली हमारा कितना निकल के आएगा, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो s into h of s। एक काम करो बेटा, इसमें से s को कॉमन कर लो बाहर, तो कॉमन कर लो एक बाहर s है ना, एक s को कॉमन कर लिया बाहर, तो अंदर क्या बचेगा रे s plus five by four है ना, four plus five by s, four plus five by s। आधे सोच रहे होंगे क्या कर रहे हो मास्टर, आज आप पागल हो गए, आपका दिमाग खराब हो गया है, हैं सो जाओ चुपचाप जा करके। आधे तो यही सोच रहे होंगे ना, सोच रहे होगे ना, ये यही सोच रहे हो ना, हमें को मालूम है ना। चलो तो यहाँ से भैया s कॉमन ले लिया, यहाँ से भी s कॉमन ले लिया, और एक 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 s से कॉमन लेकर के कॉमन लेकर ये कैंसिल हो गया है ना, तो कॉमन ले लिया भैया अपन ने s है ना, तो यहाँ से s कॉमन ले लिया अपन ने, ठीक है, यहाँ से अपन ने s कॉमन ले लिया, कॉमन ले लिया और एक s अपना ये वाला मल्टीप्लाई हो गया बस। अब अपने को करना क्या है भैया यहाँ पे है ना, करना क्या है, कुल मिलाकर के एक बार जीरो रखना है और एक बार इंफिनिटी रखना है। जब इंफिनिटी रखोगे यहाँ पर तो क्या आ जाएगा और जीरो रखोगे तो क्या आ जाएगा, बस तो दो वैल्यूज निकल के आ जाएंगी आपकी, एक वैल्यू आ जाएगी इंफिनिटी और एक वैल्यू आ जाएगी जीरो। अब बोलोगे ये कैसे आ गया, रख के देख लो, एक बार तुम रख के देख लो एस इक्वल टू जीरो तो रख के देख लो, तुम्हारा इच्छा होती तो रख के देख लो। यहाँ जीरो रखो, जीरो को चार प्लस इंफिनिटी, चार प्लस इंफिनिटी इंटू जीरो, तो कितना निकल के आ जाएगा, इंफिनिटी बाय इंफिनिटी, ठीक है, इंटू जीरो, तो एक वैल्यू आ जाएगी तुम्हारी जीरो और एक वैल्यू अगर जब इंफिनिटी रखोगे तो तुम्हारी वैल्यू आ जाएगी इंफिनिटी। यस अनामिका, चलिए तो इस तरीके से क्वेश्चन करना है बेटा। एक बार दिल से सभी बच्चे सेशन को मस्त तरीके से लाइक करेंगे। इसको बोलते हैं इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू थ्योरम, और ये बहुत बार आपसे पेपर में बेटा एज इट इज पूछ ली जाती है, बहुत बार एज इट इज पेपर में पूछ ली जाती है। जल्दी से एक बार सेशन को लाइक करके 90 क्रॉस करेंगे फास्ट। नहीं जरूरी नहीं है, कॉमन बिना कॉमन लिए भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कॉमन लिए भी कर सकते हो, बिना कॉमन लिए भी कर सकते हो, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसमें कॉमन लेना जरूरी है। आप डायरेक्टली कर दें, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली कर दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं। यस सुदीप जी, इतना आसान था, ठीक है। चलिए अब भैया मैं आप लोगों को देता हूं अपना टेलीग्राम चैनल। ये मेरा टेलीग्राम चैनल बेटा, दिल से बताना सभी बच्चे कैसी फीलिंग आई आज कंट्रोल सिस्टम में, कैसी फीलिंग आई तुमको कंट्रोल सिस्टम में आज, है? ऐसा थोड़ी कि कंट्रोल सिस्टम की एक ही मैराथन और लाएंगे, तुम अवेलेबल रहो, कम्युनिकेशन भी लाएंगे। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है बेटा, सभी बच्चे ज्वाइन कर लेना जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। और दिल से बोलता हूं बेटा, आज और आपके पास एक अंतिम दिन है, तो आप बढ़िया तरीके से गाइस AE JE electrical का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, ताकि अपनी पढ़ाई को एक अच्छे पेस पे ले आइए, एक अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। मेरी विशेष आपके साथ है, मेरी मेहनत आपके साथ है। 2022 में ऐसा कोई एग्जाम नहीं हुआ बेटा जहां से मेरे करवाए हुए क्वेश्चन पेपर में नहीं थे। 2023 में भी ऐसा कोई एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है, चाहे वो यूपी मेट्रो हो चाहे वो महा ट्रांसको ही क्यों ना हो। और मैं वादा करता हूं आने वाले एग्जाम्स के लिए मैं बाजा बजा दूंगा, ठीक है, छोड़ूंगा नहीं एक भी एग्जाम 2023 का। तो आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग रेगुलर अपनी पढ़ाई करते रहो, हर तरीके की चीजों को हम लोग हैंडल कर लेंगे। आपके पास अगर सब्सक्रिप्शन नहीं है तो फटाफट आज ही सब्सक्रिप्शन लो, आज इसकी कॉस्ट भी बहुत कम है, मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है, ठीक है। लेना कहाँ से है तो AE JE electrical पे क्लिक करके लेना है। फिर AE JE electrical पे क्लिक करोगे तो छह महीने का टू मंथ के साथ इतने का पड़ेगा मात्र थ्री सिक्स थ्री नाइन। और इसमें कूपन कोड क्या अप्लाई करोगे, मोहित के। और कोशिश करा करो जब भी लेना हो तो मेरी क्लास के बाद लो, उससे फायदा ये होता है कि आपको जो मैंने बताया एग्जैक्ट उसी प्राइस के अंदर आपको मिलता है। ये हो गया भाई मोहित के, ठीक है। बाकी लोगों को भी आप सजेस्ट कर सकते हैं जो पढ़ने के इच्छुक हो, मतलब आपके आसपास अगर कोई ऐसा इंसान है जो पढ़ने के इच्छुक हो आप उसको सजेस्ट करिए। जिसको लगता है कि वो पढ़ने के इच्छुक नहीं है, अपने पेरेंट्स की मनी को वेस्ट कर देगा, आप बिल्कुल भी उसको मत बताइए, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि कभी भी किसी के पेरेंट्स की मनी वेस्ट हो, बिकॉज बहुत मेहनत से कमाई की जाती है, ठीक है। तो लेकिन अगर कोई इच्छुक हो तो आप उसको जरूर सजेस्ट करिए, ठीक है। चलिए तो फिर अपन लोग मिलते हैं बेटा इसी तरीके से नेक्स्ट सेशन के अंदर और मस्त तरीके से मचाते हैं। So thank you very much, bye bye, take care and love you everybody. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, thank you very much.